तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के उर्दू सब्जेक्ट का must VVI subjective question answer के साथ करने वाले हैं। ये vvi subjective है, यानी कि very very important subjective question answer के साथ मैं आप लोग को कराऊंगी। और जो टेंथ क्लास के उर्दू का बुक है उसमें जितने भी चैप्टर हैं हर एक चैप्टर को एनालिसिस करके एकदम निचोड़ निकाल करके ये देखना कि किस किस चैप्टर से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे गए हैं, किस किस चैप्टर से कम क्वेश्चन पूछे गए हैं और पिछले साल क्वेश्चन पूछने का लेवल क्या है बिहार बोर्ड का और इस बार कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हर एक चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किए गए हैं किए गए हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है या फिर पढ़ रखा है, आप लोगों के स्टार्टिंग से अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं हुई है, एकदम तैयारी आप लोगों की ज़ीरो है, या फिर अगर आप लोगों ने स्टार्टिंग से तैयारी किया है और करते आ रहे हैं, हमारे हर एक वीडियो को देखा है आप लोगों ने, तो भी हर एक स्टूडेंट के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो आप तीन सौ पैंसठ दिनों में तैयारी करते हैं ना, वो तैयारी को मैं मात्र इस एक वीडियो में करा देने वाली हूँ, ठीक है ना। वो तैयारी मात्र एक इस एक वीडियो में हो जाने वाली है। टोटल सब्जेक्टिव क्वेश्चन का निचोड़, टोटल टेंथ क्लास के उर्दू के बुक का निचोड़ है मात्र ये एक वीडियो। अगर आप इस एक वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक देख लेते हैं बिना स्किप किए, तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप लोग फाइनल एग्जाम में लिख कर आएंगे। बस शर्त ये है कि जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कराऊंगी वो हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पर, पर आप लोग का कमांड होना चाहिए, ये शर्त है बस, और कुछ नहीं। तो मैं आप लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि आप लोग स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए वीडियो को देखिए, क्योंकि अभी स्किप करने का वक्त नहीं है। अभी वक्त है आप लोग के जोश में आने का, स्पीड में आने का और तैयारी ज़बरदस्त करने का, ठीक है ना। तो चलिए आज के इस वीडियो को बिना बात किए फटाफट स्टार्ट करते हैं और सारे मस्ट vvi subjective question का आंसर मैं आप लोगों को कराती हूँ और आप लोग मेरे आंसर बताने से पहले खुद से ही आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, जिससे ये पता चलेगा आपकी तैयारी की जांच हो जाएगी और ये पता चलेगा कि आप लोग कितने सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर खुद से दे पा रहे हैं। और जिस क्वेश्चन का आप लोग आंसर नहीं दे पा रहे हैं, निराश होने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग आंसर देख लीजिएगा, मैं आप लोग को कराऊंगी ही आंसर। और उसके बाद से जब मैं आप लोगों को आंसर कराऊंगी, क्वेश्चन का आंसर बताऊँगी, तो आप लोग ये भी चीज़ देखने की कोशिश कीजिएगा और ये आइडिया लीजिएगा, ये सीखिएगा कि आप लोग फाइनल एग्जाम में किस तरह से आंसर लिखेंगे लफ्ज़ों को सजाकर। इस चीज़ को पकड़ना इंपॉर्टेंट होता है। तो आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके कर दे। लाइक तो बस एक ही बार होता है ना, तो लाइक एक बार कर दे, लेकिन शेयर आप लोग को जितना मन चाहे उतना बार शेयर करें, कोई दिक्कत नहीं है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to start.
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, लिखा हुआ है class tenth Urdu must VVI subjective question with answer. मैं आप लोगों को हर एक क्वेश्चन को कंप्लीट कराऊंगी, टेंशन ना लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहला सवाल ऑन the screen है। इसमें हर तरह के सब्जेक्टिव क्वेश्चन शामिल है, यानी कि दो नंबर वाला भी, तीन नंबर वाला भी और पाँच नंबर वाला भी, सभी तरह के सब्जेक्टिव क्वेश्चन को, यानी कि कह सकते हैं टेंथ क्लास के उर्दू के बुक का टोटल सब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। तो इस बात को ध्यान में रखकर वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक देखिएगा और हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लेना है आपको। सबसे पहला सवाल आ गया है कि मेहदी अफादी कब और कहाँ पैदा हुए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेहदी अफादी अट्ठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में गोरखपुर में पैदा हुए थे। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, राजेंद्र सिंह बेदी के किस शहर में राजेंद्र सिंह बेदी किस शहर में पैदा हुए और उनकी मौत कब हुई? तो राजेंद्र सिंह बेदी लाहौर में पैदा हुए थे और उनकी जो वफ़ात हुई वो उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी। आगे बढ़ते हैं, मेहदी अफादी ने कितनी शादियां की थी, उनकी बेगम का नाम क्या था और वह किस नाम से मशहूर थी? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोग के खुद ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो ऑफिशियल मॉडल पेपर आया है दो हज़ार चौबीस के लिए, उसमें ये सवाल पूछा गया है। तो मेहदी अफादी ने कितनी शादियां की थी? तीन शादियां की थी और उनके बेगम का नाम अजीमुन्निसा था, जो कि बेगम मेहदी के नाम से मशहूर हो गई। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा गलत टाइप हो गया है, उर्दू टाइपिंग में थोड़ी सी मिस्टेक होती रहती है, तो आप लोग उसको इग्नोर कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, बरकत अली के कितने पोते थे? तो बरकत अली के दो पोते थे। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, निगार अज़ीम ने किस मौजू में एमए किया? तो निगार अज़ीम ने उर्दू के अलावा ड्राइंग और पेंटिंग में भी एमए किया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी याद रखिएगा। और ज़्यादा इसमें टफ भी नहीं है। देखिए, अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ रखा है तो ये सारा क्वेश्चन आप लोगों के लिए एकदम हलवा लग रहा होगा। ठीक है, और ऑलरेडी मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया। अगर आप लोग चाहते हैं कि अभी से भी है वक्त और हम पढ़ लें तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं तो आप लोग को ये कहूँगी कि आज के इस वीडियो को आप लोग स्टार्टिंग से लेकर अंत तक देख लेते हैं और ये जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर कराती हूँ इस पर कमांड कर लेते हैं, तो फिर आप लोग को चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। इसी सब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो बस इस पर कमांड कर लीजिए, क्वेश्चन आंसर लिखने का जो टेंशन है वो ख़त्म हो जाएगा। और प्लस बचा ऑब्जेक्टिव, तो ऑब्जेक्टिव मैं आप लोग को करा ही दूंगी, vvi objective, tension ना ले। ठीक है, देखिए अगला सवाल है कि रुस्तम और सोहराब का किस्सा कहाँ से लिया गया है? तो ये किस्सा जो है ना फिरदौसी का शाहनामा से लिया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, नज़ीर अहमद के किसी दो नाविल का नाम लिखिए। ये भी इम्पॉर्टेंट सवाल है। पहले नाविल का नाम तौबतुल नसूह है और दूसरे नाविल का नाम क्या है? इब्नुल वक्त। इंपॉर्टेंट है ये सवाल, बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि फहमीदा और हमीदा नसूह की कौन थी? तो फहमीदा और हमीदा नसूह की बीवी और बेटी थी, यानी कि फहमीदा नसूह की बीवी और हमीदा नसूह की बेटी थी। Next question, question number nine है कि हमद और नात में बुनियादी फ़र्क क्या है? तो हमद और नात में फ़र्क आप लोगों को बताना है।
देखिए यहाँ पर लिख दिया गया है जवाब में, हमद नज़्म की उस किस्म को कहते हैं जिसमें खुदाए ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है और नात उस नज़्म को कहते हैं जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ के लिए मखसूस की गई हो। लेकिन हमद और नात दोनों नज़्म नज़्म के ही ज़ुमरे में आते हैं, यानी कि हमद और नात दोनों नज़्म यानी कि कविता की तरह ही लिखे जाते हैं। बस हमद में क्या लिखा जाता है, मतलब किसकी तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, तो अल्लाह ताला की, खुदाए ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है। और नात में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, बस इतना ही फ़र्क होता है हमद और नात में। बाकी तो दोनों नज़्म ही की तरह लिख, लिखा जाता है, कविता की तरह ही लिखा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार कहानी में पेश किया गया है उसका नाम क्या था? तो कहानी रुकैया भाभी में रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार पेश किया गया है उसका नाम अख्तर था। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है। इसी तरीके से आप लोगों को भी लिखना है ताकि कॉपी चेक करने वाला आप लोगों के लिखे हुए आंसर को पढ़कर खुश होकर आप लोगों को फुल मार्क्स दे दे, एक नंबर भी ना काटे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्यारह नंबर सवाल है। देखिए हो सकता है कि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए, लेकिन आप लोगों को अंत तक बने रहना है और हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड करना है। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो ये बहुत गलत बात है, आप लोग लाइक कर दिया करें और शेयर भी कर दिया करें। ग्यारह नंबर सवाल है कि रुकैया भाभी को जब फुर्सत मिलती थी तो अपना शौक़ पूरा करने के लिए वह कौन सा काम करती थी? रुकैया भाभी फुर्सत के औकात में अपनी इल्मी शौक़ पूरा करने के लिए अपने अहबाब और शागिर्दों को ख़ुतूत लिखा करती थी। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। रुकैया भाभी जब फुर्सत में रहती थी ना तो वो उनका शौक़ क्या था? ख़त लिखना। तो इसी वजह से फ़ुर्सत के वक्त में वो अपने अहबाब और शागिर्दों को, जितने भी उनके अपने लोग थे और शागिर्द यानी कि अपने स्टूडेंट को ख़ुतूत लिखा करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भीमराव अंबेडकर के वालिदैन का नाम लिखिए। तो भीमराव अंबेडकर के वालिद का नाम रामजी मालोजी सकपाल, जो कि यहाँ पर गलत टाइप हुआ है, रामजी मालोजी सक-, सकपाल मैं बोल भी दे रही हूँ और वैसे भी मैं आप लोग को पढ़ाई भी हूँ, आप लोग को याद भी होगा। तो रामजी मालोजी सक-, सकपाल था पिताजी का नाम और वालिदा यानी कि माँ का नाम था भीमबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर सवाल है कि हमद किसे कहते हैं? जवाब में लिखा गया है कि अरबी लुग़त में हमद के मानी तारीफ़ करने के हैं, लेकिन उर्दू शायरी की इस्तिलाह में हमद उस नज़्म को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ खुदाए वहदा ला शरीक की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए। उर्दू शायरी की तारीख़ में इब्तिदा से ही हमद की रिवायत रही है और तकरीबन तमाम उर्दू शुअरा ने हमद लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महमूद के किरदार पर पांच जुमले लिखिए। तो महमूद और डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के ज़ेर निसाब अफसाना फ़रार का मरकज़ी किरदार है। महमूद जो है ना वो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का जो कहानी है फ़रार, इस कहानी का मेन कैरेक्टर है। तालिब इल्मी के ज़माने में है, एक मिनट रुक जाएं, तालिब इल्मी के ज़माने में ही उसके वालिदीन इस दुनिया से रुखसत हो गए। महमूद के वालिदीन जो थे वो तालिब इल्मी के ज़माने में ही, स्टूडेंट लाइफ में ही इस दुनिया से रुखसत हो गए, यानी कि उनका इंतकाल हो गया। चुनांचा बद बदकिस्मती ने उन्हें महमूद को उसके मुफलिस मामू के घर पहुंचा दिया, यानी कि महमूद जो है ना अपने मामू के घर चला गया, जहाँ से उसकी ज़िंदगी की हकीकी परेशानियाँ शुरू हुई। नामुआफ़िक हालात उसने सब नामुआफ़िक हालात से उसने सबक सीखा, चुनांचा ठोकर लगने से वह तजर्बाकार होता चला गया, ठीक है, और आगे सक्सेस भी हो गया जाकर, और उसके बाद से इसके पास चारों तरफ से ढेर सारे रिश्ते आने लगे। पूरी कहानी आप लोगों को बताई हूँ, खैर आप लोगों को पता होगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर पांच जुमले में ही लिखना था आंसर। महमूद के किरदार के बारे में पांच सेंटेंस में ही आंसर लिखना था, तो आप लोग पांच सेंटेंस में आंसर लिख दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल पंद्रह नंबर सवाल है कि मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब और कहाँ हुई। तो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश जुलाई उन्नीस सौ दस को हुई थी पटना में। भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी अप्रैल अठारह सौ उन्नीस ईस्वी को महू सेंट्रल इंडिया में। अगला सवाल है कि रुकैया भाभी किस लड़की की तालीम का खर्च खुद बर्दाश्त करती थी और क्यों? तो वह एक शमी नाम की गरीब लड़की थी जिसकी तालीम का खर्च रुकैया भाभी खुद बर्दाश्त करती थी। गुर्बत के बावजूद शमी को पढ़ने का बहुत शौक़ था। उसके वालिदैन उसकी तालीमी अखराजात के मुतहमिल नहीं थे, इसलिए रुकैया भाभी की शक्ल में अल्लाह ताला ने उनकी तालीम का ज़रिया पैदा कर दिया और रुकैया भाभी शमी नाम की लड़की की तालीम यानी कि पढ़ाई लिखाई का खर्च खुद ही उठाती थी। अगला सवाल है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की किस मौजू पर महारत रखते थे? तो वो नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी पर उनको महारत हासिल थी। सुहैल अज़ीमाबादी के अफ़सानों के पहले मजमुआ का नाम क्या था और वह किस साल शाये हुआ? ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है। तो सुहैल अज़ीमाबादी के पहले अफ़साने का मजमुआ यानी कि कहानी के किताब का नाम है चार चेहरे, जो कि आज़ादी के बाद शाये हो चुका था। सही और सही में, एक मिनट रुके, सही और सही के फ़र्क को जुमलों में इस्तेमाल करके वाज़ह कीजिए, ये सवाल है। तो देखिए लिखा गया है जवाब में, मानी के लिहाज से दोनों में बड़ा फ़र्क है। सही के मानी गनीमत के होते हैं, जबकि सही के मानी दुरुस्त के। देखिए ये स्वाद से है सही और ये है सीन से है सही, तो दोनों में फ़र्क है। ये सही का मानी गनीमत के होते हैं और ये सही का मानी होता है दुरुस्त के। देखिए यहाँ पर लफ्ज़ों में इस्तेमाल कर, सॉरी जुमलों में इस्तेमाल करके फ़र्क वाज़ह कर दिया गया है। ये सही का मतलब होता है कि अगर हलवा मयस्सर नहीं तो गुड़ ही सही, मतलब अगर हलवा नहीं है तो गुड़ ही सही, कलम नहीं है तो पेंसिल ही सही, किताब नहीं है तो कॉपी ही सही। तो ये वाले सही का यूज़ इस तरह के जुमले में किया जाता है। लेकिन ये वाला जो स्वाद वाला सही है ना, इस लफ्ज़ का यूज़, इस लफ्ज़ का मतलब क्या होता है? दुरुस्त, यानी कि झूठ बोलना सही नहीं है, अच्छा नहीं है। तो इस लफ्ज़ को हम लोग इस तरह के जुमले में यूज़ करते हैं। तो दोनों लफ्ज़ को जुमले में इस्तेमाल करने के बाद फ़र्क तो वाज़ेह हो ही गया कि दोनों में अंतर क्या है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम क्या है? तो उनके सफ़रनामा का नाम है अक्स।
कमर जहाँ की हालात ज़िंदगी पर पांच जुमले लिखिए। तो कमर जहाँ समस्तीपुर ज़िला के एक गांव बुज़ुर्ग द्वार में उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में पैदा हुई और बुज़ुर्ग द्वार उनका आबाई वतन है। कमर जहाँ के वालिद का नाम सैयद अताउल हक था। गांव में सैयद अताउल हक खान, एक मिनट रुक जाएं, गांव में सैयद अताउल हक का ख़ानदान, यहाँ पर का रहेगा, का ख़ानदान तालीम याफ्ता था। घर के लोग खुद भी तालीम याफ्ता थे और इल्म अदब से दिलचस्पी भी रखते थे। कमर जहाँ भी इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद पटना आ गई और यहीं इंटर से पीएचडी तक पटना यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल की। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल तेईस नंबर सवाल है कि सिराज की वालिदा अपने बेटे के घर उकताहट क्यों महसूस करने लगी। सिराज की जो वालिदा थी वो अपने बेटे सिराज के घर उकताहट इसलिए महसूस करने लगी कि वहाँ उन्हें कोई घरेलू जिम्मेदारी ही नहीं थी, सिर्फ खाना और आराम करना था, इसलिए उनकी ज़िंदगी में एक यकसानियत आ गई थी, जिसकी वजह से वह बेटे के यहाँ इफ्तार, देखिए यहाँ पर गलत टाइप हुआ है, बेटे के यहाँ उकताहट, ठीक है, उकताहट, उकताहट महसूस कर रही थी। हो गया आंसर। पूरी कहानी तो आप लोगों को बताई ही हूँ। क्वेश्चन नंबर 24 है कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है। जवाब में लिखा है, गुज़श्ता लगभग निस्फ सदी से हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत तेज़ी से बढ़ रही है। ज़मीन के इस दर्जा हरारत में जो औसत इजाफ़ा हो रहा है, इसे माहिरीन माहौलियत ने तमाज़त अर्ज़ी में तदरीजी इजाफ़ा यानी ग्लोबल वार्मिंग के नाम से याद किया है। आज पूरी दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग एक संगीन मसला बन चुका है, जिससे हमारी दुनिया में परेशानी हो रही है। देखिए इसको शॉर्टकट में मैं अपनी ज़ुबान से बता देना चाहती हूँ। ग्लोबल वार्मिंग का मतलब होता है पृथ्वी के टेम्परेचर में बढ़ंती। पृथ्वी यानी कि ज़मीन के दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर में जो लगातार बढ़ंती हो रही है उसी को कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, ग्रीन हाउस गैस में कौन सी गैस है? तो बुनियादी तौर पर मीथेन गैस को ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है, लेकिन ग्रीन हाउस गैस में और भी गैस शामिल है जैसे नाइट्रिक ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह वगैरह। क्वेश्चन नंबर 26 कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी की दो किताबों के नाम लिखिए। पहले किताब का नाम लिख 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 दिया गया है मेयार व अक़दार और दूसरे किताब का नाम इकबाल और आलमी अदब। अगला सवाल 27 नंबर कि ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए तलबा को अबुल कलाम आज़ाद ने कौन सा जादू मंत्र बताया, जादुई मंत्र बताया? तो ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए तलबा को अबुल कलाम आज़ाद यानी कि स्टूडेंट को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो हैं वो ये जादुई मंत्र बताए थे कि 10 से 17 साल के उम्र वाले 20 लाख बच्चे सिर्फ पाँच पाँच दरख्त लगा दें तो हम ग्लोबल वार्मिंग जैसे मसला से अपने आप को महफूज रख पाएंगे। तो ये जादुई मंत्र बताए थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद छात्रों को। अगला सवाल है कि सर सैयद की ज़िंदगी के बारे में पांच जुमले लिखिए। सर सैयद अहमद ख़ां की शख्सियत को हिंदुस्तान में तारीख़ी हैसियत हासिल है। उनकी पैदाइश दिल्ली के एक तालीम याफ्ता घराने में अठारह सौ सत्रह ईस्वी में हुई। उनके वालिद का नाम मीर तकी था, मीर मुतक्की, याद रखिएगा मीर मुतक्की, ये इंपॉर्टेंट है।
मीर मुतक्की और वालिदा का नाम अज़ीज़ुन्निसा बेगम था। सर सैयद की तालीम व तरबियत और ज़हन साज़ी में उनकी वालिदा का बहुत बड़ा रोल था। मुलाजमत से सुबुकदोशी के बाद सर सैयद ने मुसलमानों की तालीम के लिए अलीगढ़ में कॉलेज खोला, जो आगे चलकर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से मशहूर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रुकैया भाभी को सोने की चूड़ियों को क्यों फ़रोख्त करवाना पड़ा? तो शम्मी की फ़ीस अदा करने के लिए रुकैया भाभी को अपनी सोने की चूड़ियों को फ़रोख्त करवाना पड़ा था। शबनम कमाली की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो शबनम कमाली की पैदाइश उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को ज़िला सीतामढ़ी में हुई थी। ठीक है, अगला सवाल, सुहैल अज़ीम आबादी की पैदाइश कब कहाँ हुई? तो इनकी पैदाइश उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को पटना में हुई थी। शहबाज की दो किताबों के नाम लिखिए। पहले किताब का नाम है ख़यालात शहबाज, दूसरे किताब का नाम है तफरीहुल क़ुलूब। आप अपने हिसाब से जो भी आप लोगों को शहबाज के दो किताब का नाम याद हो वो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि शहबाज ने शायरी में किन शुअरा की तक़लीद की है? तो शहबाज ने अपनी शायरी में नज़ीर अकबर अबा नज़ीर अकबर आबादी और अकबर इलाहाबादी की तक़लीद की है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नज़ीर अकबर आबादी और अकबर इलाहाबादी की तक़लीद की है। सर सैयद ने साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम कहाँ किया? सर सैयद ने साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम गाज़ीपुर में किया था। ज़िंदानी बेनज़ीर, एक मिनट, ज़िंदानी में पढ़ रही हूँ, ज़िंदगानी, ज़िंदगानी बेनज़ीर के मुसन्निफ़ कौन हैं? तो मुसन्निफ़ यानी कि राइटर जो हैं वो अब्दुल गफ़ूर शहबाज़ी हैं, यानी कि इनका ये लिखा हुआ है ज़िंदगानी बेनज़ीर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि सर सैयद का इंतकाल कहाँ हुआ और उनकी कब्र कहाँ है? तो सर सैयद का इंतकाल अलीगढ़ में ही हुआ और उनकी कब्र अलीगढ़ में ही है। उर्दू का पहला नक्काद किसे कहा जाता है? तो उर्दू का पहला नक्काद हाली को कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, भीमराव अंबेडकर के वालिदैन का नाम बताइए। तो वालिदैन का नाम रामजी मालोजी सकपाल और भीम बाई था। आगे बढ़ते हैं, भीमराव ने मज़ीद तालीम के लिए, भीमराव जो थे, भीमराव अंबेडकर, वो मज़ीद तालीम के लिए कहाँ गए और उन्हें किस अवार्ड से नवाजा गया? तो भीमराव जो है मज़ीद तालीम हासिल करने के लिए अमेरिका गए और उन्हें भारत रत्न से नवाजा गया। मुख्तसर अफसाना क्या है? चालीस नंबर सवाल। मुख्तसर अफसाना जदीद तरीन अफसाना है जिसमें कम से कम वाक़यात, गिने चुने किरदार और हस्ब ज़रूरत कम से कम अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए ज़िंदगी के किसी एक पहलू को उजागर किया जाता है। मुख्तसर अफसाना ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा में पढ़ा जा सकता है, आधे घंटे में पढ़ा जा सकता है। हो गया मुख्तसर अफसाना यानी कि short story. Question number forty one है कि कमर जहाँ की कहानी कटी हुई शाख में किस किस समाजी मसले की निशानदही की गई है? यहाँ पर किसी नहीं रहेगा, किस रहेगा, ठीक है। तो जवाब में देखिए लिखा गया है, इस कहानी में कहा गया है कि इंसान दौलत कमाने की हवस में जन्नत निशा वतन को छोड़कर अरब, ईरान और अमेरिका जैसे दूसरे मुल्क में चला जाता है, मगर वह ज़िंदगी उसे रास नहीं आती, एक न एक दिन उसे अपने वतन वापस लौटना ही पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि महमूद का दोस्त अज़ीम महमूद को कहाँ ले जाना चाहता था और क्यों ले जाना चाहता था? जवाब में लिखा गया है कि अज़ीम चाहता था कि महमूद लड़कियों से मिलजुल बढ़ाए और उनका क़र्ब हासिल करे। इस ख्याल से वह महमूद, यहाँ पर महमूद को नुमाइश की सैर कराना चाहता था और वहीं करीब के एक रेस्टोरेंट में महमूद को खालिदा की, खालिदा नाम की, खालिदा याद रखिएगा, खालिदा नाम की एक लड़की से मिलाना चाहता था। और बात यह है कि अज़ीम से वादा कर लेने के बावजूद महमूद आधे रास्ते से लौट आता है, जैसे कोई बहुत बड़ा गुनाह का इर्तिकाब करने जा रहा हो। मतलब उसको रास्ते में जब जा रहा होता है उस रेस्टोरेंट में खालिदा नाम की लड़की से मिलने के लिए, तो रास्ते में उसे एहसास होता है कि नहीं, तू गलत कर रहा है, ये गुनाह है, ठीक है, ऐसे तुम्हें नहीं करना चाहिए। तो वो आधे रास्ते से ही वापस लौट आता है, उस लड़की से मिलने के लिए नहीं जाता है। पूरी कहानी तो आप लोग को बताया ही गया है, बस आप लोग अगर चैप्टर नहीं भी पढ़े हैं या फिर पढ़े भी हैं तो स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जुड़े रहें और हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो मैं आप लोग को करा रही हूँ, ये हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग कंप्लीट करें, ठीक है, क्योंकि इसी में से आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर नहीं पूछे जाएंगे, ये मैं आप लोग को बार बार बोल रही हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखिए, सबसे बड़ा रियाकार कौन है? तो वह लोग जो अनजाने में भला बुरा काम करते हैं और अपने कामों को अपने कामों को इनकार सवाब बताते हैं। ऐसे लोग खुद फरेब में मुब्तला हैं और दूसरों को भी धोखा दे रहे हैं। इनसे बड़ा रियाकार कौन हो सकता है? यानी कि वो लोग जो कि भला बुरा काम करते रहते हैं और फिर वो जानते हैं कि कि हमारा काम बुरा है, लेकिन फिर भी अपने काम को मतलब अपने काम को ऐसे दिखाते हैं कि जैसे कि मैं अच्छा काम कर रहा हूँ। तो ऐसे लोगों से बड़ा रियाकार कौन हो सकता है? तो इस वजह से यहाँ पर आंसर लिख दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है कि आशियाना का मरकज़ी ख्याल क्या है? तो हम बूढ़े हो या जवान, अपनी हैसियत के मुताबिक अपने सपनों का ताजमहल बनाते हैं और अपने घर की चार दीवारी के अंदर तन्हा हुक्मरानी करना चाहते हैं, उसमें किसी और की मुदाखलत हमें मंजूर नहीं। ठीक है, ये है आशियाना का मरकज़ी ख्याल, इसी वजह से आशियाना नाम का ये कहानी लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है कि अफसाना फ़रार के किसी तीन किरदार का नाम लिखिए। तो देखिए तीन किरदार का नाम लिख दिया गया है, पहला में है महमूद, दूसरा में खालिदा, तीसरा में अज़ीम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स कि निगार अज़ीम के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम क्या था और वह कब शाये हुआ? तो उनके पहले अफसानवी मजमुआ का नाम अक्स था, जो कि उन्नीस सौ नब्बे में शाये हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब्दुल गफूर शहबाज की कितनी शादी हुई थी और उनकी बीवियों के नाम लिखिए। तो अब्दुल गफूर शहबाज की जो दो शादी हुई थी, दो यहाँ पर रहेगा जो टाइप हो गया, दो शादी हुई थी और उनके बीवियों का नाम मंदरजा ज़ैल है। पहले बीवी का नाम शमसुन्निसा और दूसरी बीवी का नाम अशरफुन्निसा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट की तनकीद के बारे में पांच जुमले लिखिए, पांच सेंटेंस में लिखकर आप लोगों को तनकीद के बारे में बता देना है। तो देखिए, लफ्ज़ तनकीद नक़द से बना है जिसके मानी खरे खोटे की पहचान के है। इस अमल को अदब की इस्तिलाह में तनकीद कहते हैं। आमतौर पर किसी अदबी फ़न पारे पर तनकीद की जाती है और उसकी ख़ामियों को उजागर किया जाता है। तनकीद का मतलब ये नहीं कि सिर्फ बुराई बताना, तनकीद का मतलब होता है अच्छाई और बुराई दोनों बताना। आपके कलाम में कौन सी खूबी है और कौन सी कमी है, ये सभी चीज़ों को बताना, यानी कि खरे खोटे की पहचान करना ही तनकीद कहलाता है। आप लोग अपने हिसाब से भी लंबा चौड़ा पाँच सेंटेंस में लिख सकते हैं। हालांकि यहाँ पर पाँच सेंटेंस में नहीं लिखा गया है, आप लोग खुद चाहे तो लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि ड्रामा की तारीफ़ मुख्तसर कीजिए। ठीक है, यानी कि शॉर्ट में आप लोगों को ड्रामा की तारीफ़ करना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि ड्रामा एक अदबी सिन्फ़ है, किसी अमल को करके दिखाने का नाम ही क्या है, ड्रामा है। किसी अमल को, किसी काम को करके दिखाने का नाम ही क्या है, ड्रामा है। ड्रामा किरदार की हरकत व अमल के ज़रिए पेश किया जाता है। किरदार ही अपने हरकत व अमल से मुआशरे और माहौल की अक्कासी करते हैं और ड्रामा के लिए स्टेज लाजमी अंसुर है। अगर स्टेज नहीं रहेगा तो हम ड्रामा दिखा ही नहीं सकते हैं। तो ये हो गया ड्रामा की मुख्तसर तारीफ़। आगे बढ़ते हैं, पचास नंबर सवाल आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। गालिब ने अपने ख़ुतूत में किन बातों का इजहार किया है? गालिब ने अपने ख़ुतूत में निजी बातों के अलावा मुआशरे के इनकलाबात और उसरी हैसियत के साथ साथ ग़दर के हालात भी देखे हैं और अपने रोज़ व शब की बातें भी तहरीर किए हैं। तो अपने ख़ुतूत में ये सारे बातों का जिक्र जो है ना मिर्ज़ा गालिब की है। पचास क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। सोचिए आप लोग बस जुड़े रहें और इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम लोग, मैं ज़्यादा इसीलिए तो मैं फास्ट भी करा रही हूँ ताकि बहुत जल्द कम समय में हम लोग सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लें। तो आप लोग अंत तक जुड़िए और ये सारे क्वेश्चन को कंप्लीट कीजिए। अब ज़्यादा क्वेश्चन बचा भी नहीं है। इक्यावन नंबर सवाल है कि गालिब के ख़ुतूत के ज़ुबान पर पाँच सतरें लिखना है आप लोग को। तो गालिब के ख़ुतूत की ज़ुबान पर पाँच सतरें यहाँ पर लिख दिया गया है। देखिए जवाब में लिखा गया है कि गालिब के ख़ुतूत की ज़ुबान साफ़ और सलीस और रवा है। हुदूद में बा मुहावरा ज़ुबान इस्तेमाल किया है, ज़राफ़त की चाशनी भी मौजूद है, तहरीर का अंदाज़ मुकालमाती है। गालिब ने ख़ुद कहा है कि मैंने मुरासला को मुकालमा बना दिया है। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि शहबाज ने अपनी बेटी को जिस बात की तलकीन की है उसे उजागर कीजिए। यानी कि शहबाज जो है अपनी बेटी सुगरा के नाम जो ख़त लिखे हैं उस ख़त में क्या बताए हैं अपनी बेटी को, ये आप लोग को बताना है। तो मज़कूर मज़कूरा ख़त में शहबाज ने अपनी बेटी को सबक याद करने और पढ़ने की तलकीन की है ताकि मुस्तकबिल में उसकी ज़िंदगी रोशन और ताबनाक गुज़रे। हो गया आंसर ये। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि मकतूब निगारी की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। शॉर्ट में मकतूब निगारी का आप लोगों को तारीफ़ कर देना है। तो मकतूब निगारी जिसको हम लोग ख़ुतूत निगारी भी कहते हैं, मकतूब निगारी अदब की एक नसरी सिन्फ़ का दर्जा रखती है। ख़त को एक ज़ाती सरगर्मी का नाम दिया गया है। ख़त को निस्फ़ मुलाकात भी कहते हैं, यानी कि आधी मुलाकात भी कहा गया है, क्योंकि इसके ज़रिए एक दूसरे के अहवाल से वाकफ़ियत हो जाती है। यानी कि ख़त के ज़रिए एक दूसरे के हाल बयान कर दिए जाते हैं और हम हाल से वाकिफ़ हो जाते हैं। ठीक है, इस वजह से ख़त को निस्फ़ मुलाकात भी कहा गया है। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं, आप लोग जुड़े रहिएगा और अंत तक जुड़ना है आप लोग को और, और हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। मैं फास्ट भी करा रही हूँ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है कि बेदी और कृष्णचंद्र की मुलाकात कहाँ हुई? तो बेदी और कृष्णचंद्र की मुलाकात लाहौर में हुई थी।
पचपन नंबर सवाल कि मेहदी अफादी ने अपने ख़त में किन किन मुखातिब, किन किन को मुखातिब, एक मिनट रुक जाए, बेदी जो सॉरी मेहदी अफादी जो है वो अपने ख़त में किन को मुखातिब किया है और क्या कहना चाहता है, यानी कि मेहदी अफादी जो है वो अपने ख़त को किसके नाम लिखा है और उस ख़त में क्या कहे हैं मेहदी अफादी। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि मेहदी अफादी ने अपने दोस्त सैयद मकबूल अहमद समदानी को ख़त लिखा है और उस ख़त में उन्होंने यह कहा है कि इंसान अपनी उम्र की आखिरी हिस्से में लायक लायक तहसीन हो जाता है। जब उम्र की आखिरी हिस्से में जवानी की याद आती है तो ज़बरदस्त चोट लगती है। ये बात जो है ना मेहदी अफादी अपने दोस्त से कहे हैं। आगे बढ़ते हैं, बेदी किन किन दफातर में काम किए और वह लाहौर के किस महकमे में काम करते थे। तो बेदी जो है post office, All India Radio Lahore व जम्मू कश्मीर रेडियो और मरकज़ी हुकूमत के पब्लिसिटी डिपार्टमेंट में मुलाजमत किए थे, यानी कि नौकरी किए थे। बेदी लाहौर के पोस्ट एंड टेलीग्राफ के महकमा पोस्ट ऑफिस में भी काम करते थे। तो ये जो सारे काम हैं बेदी ने किए थे अलग अलग दफ्तर में जाकर, डिपार्टमेंट में। अगला सवाल है कि बिहार के अहद हाजिर के चंद मुमताज़ अफसाना निगारों के नाम लिखिए, यानी कि बिहार के कुछ मशहूर जो अहद हाजिर के चंद मुमताज़ अफसाना निगार हैं, यानी कि कहानी लिखने वाले कहानीकार हैं, उनके नाम आप लोगों को लिखना है। जवाब में लिखा गया है कि अहद हाजिर में भी हाजिर के चंद मशहूर अफसाना निगारों में शफ़ी जावेद, अहमद यूसुफ, ज़किया मशहदी, शौकत हयात और हुसैन हुसैनुल हक का नाम सरफहरिस्त है। तो ये सारे अफसाना निगार हैं बिहार के। आगे बढ़ते हैं, ग्लोबल वार्मिंग की तशवीशनाक असरात क्या हैं। तो देखिए, ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ जाने से पौधों का ख़त्म हो जाना, तूफ़ान सैलाब और कहत का सामना जैसे हालात व हादसात का हम शिकार हो रहे हैं। यह एक तशवीशनाक बात है, ठीक है, ये एक तशवीशनाक अमर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अदब की पहचान पर मुख्तसर रोशनी डालिए। जवाब में लिखा हुआ है कि अदब की पहचान डॉक्टर अब्दुल मुगनी का अदबी मजमून है। अब्दुल मुगनी ने इस मजमून में इस बात पर जोर दिया है कि तहरीर अदबी नहीं होती और हर अदब का मेयारी होना भी लाज़मी है। हर वह फ़नी नमूना जिसे पढ़कर हमारे अंदर सुरूर व इनबिसात महसूस हो और साथ ही हम आसूदगी का एहसास भी करें और अदब में शामिल है। एक मिनट, और अदब में नहीं, वह अदब में शामिल है, यहाँ पर रहेगा वह, ठीक है, मतलब वह फ़नी नमूना जिसे पढ़कर हमारे अंदर सुरूर और इनबसात महसूस हो और साथ ही हम आसूदगी का एहसास करें, वह अदब में शामिल है। अदब इंसान की ज़हनी और रूहानी तरबियत करता है। अदब जो तहज़ीब इंसान भी बनाता है और हमें महफूज बनाने में मुआविन व मददगार भी होता है। आगे बढ़ते हैं, उर्दू के पांच मज़ाहिया शायरों के नाम लिखना है, यानी कि वैसे शायर जो हंसने हंसाने वाले आप यूँ कह सकते हैं शेर व शायरी करते हैं, जिसमें ज़्यादातर कमेंट होता है। तो उर्दू के पांच मज़ाहिया शायरों के नाम बताना है आप लोगों को। पहला यहाँ पर लिख दिया गया है दिलावर फ़िगार, दूसरा में है रज़ा नकवी, तीसरे पर आते हैं अकबर इलाहाबादी, चौथे पर सैयद मोहम्मद जाफ़री और पाँचवें पर हैं कौन, नाजिर ख़यामी। ठीक है, ये पांच मज़ाहिया शायर का नाम। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन की निदा फाजली को कौन सा अवार्ड मिला? तो निदा फाजली को साहित्य अकेडमी अवार्ड, शिखर सम्मान गालिब अवार्ड और खुसरू अवार्ड मिले थे। निदा फाजली ने मशरिक व मगरिब के किन किन मुल्कों में हिंदुस्तानी अदबी की नुमाइंदगी की है? तो U S A, U A E, Germany, Bangladesh, Pakistan, England और मॉरिशस वगैरह में हिंदुस्तानी और हिंदुस्तानी अदबियों की नुमाइंदगी जो है ना निदा फाजली ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चकबस्त का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? तो इनका इंतकाल उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ था। कहाँ पर? तो रायबरेली में। चकबस्त की गज़लों में किस शायर का रंग मिलता है? तो आतिश का रंग मिलता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि शख्सी मर्सिया किसे कहते हैं। शुहदाए करबला और इमाम हुसैन के अलावा बाकी लोगों की मौत पर अगर रंज व गम का इजहार नज़्म की सूरत में किया जाता है तो उसे शख्सी मर्सिया का नाम दिया गया है। ठीक है, आसान सा सवाल था। और मरसिया किसे कहते हैं, शख्सी मरसिया वगैरह क्या है, ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ाई भी हूँ। अगला सवाल कि मिर्ज़ा शौक़ लखनवी ने सौदागर की लड़की की आँखों की मिसाल किस चीज़ से दी है? तो मसनवी निगार ने सौदागर की लड़की की आँखों की मिसाल हिरण की आँखों से दी है। नसीम की पैदाइश कब और उनके वालिद का नाम क्या था? नसीम की पैदाइश अठारह सौ ग्यारह में हुई थी और उनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था Ganga Prasad Kaul. Question number sixty eight है कि मसनवी गुलजार नसीम में किस वाक़ये को नज़्म किया गया है? तो ज़ेर निसाब मसनवी में दारुल खिलाफत ज़ैनुल मुल्क में बकावली का पहुंचना और वज़ीर होकर अपने महबूब अपने महबूब ताजुल मुल्क की तलाश में अपने महबूब ताजुल मुल्क की तलाश को इस मसनवी में पेश किया गया है। यानी कि इस मसनवी में बताया गया है कि कैसे बकावली जो है कि एक परी रहती है वह ज़ैनुल मुल्क की ममलकत में आती है, ठीक है, और उस मुल्क में वज़ीर बन जाती है और वज़ीर बनकर अपने महबूब अपने महबूब ताजुल मुल्क की तलाश में निकलती है और किस तरह ढूंढती है अपने महबूब को, ये सारा वाक़या जो है ना गुलजार नसीम नाम के इस मसनवी में पेश किया गया है। आगे बढ़ते हैं, बकावली अपने महबूब की तलाश में अपने तलाश एक मिनट बकावली अपने महबूब की तलाश के लिए क्या क्या करती है? तो बकावली अपने महबूब को जंगल जंगल और बियाबानों में इधर उधर भटकता भटकती है और तलाश करती रहती है। यहाँ पर भटकती है, भटकती ती रहेगा, भटकती है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, मुबारक अज़ीमाबादी कहाँ पैदा हुए और उनके और उनका इंतकाल कब हुआ? तो इनकी पैदाइश हुई थी ताजपुर ज़िला दरभंगा में और इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन कि उर्दू शायरी और फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीमाबादी के उस्ताद कौन थे? ये इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। उर्दू शायरी में मुबारक अज़ीमाबादी के उस्ताद दाग दहलवी हैं और फ़ारसी शायरी में जो उस्ताद हैं वो है अब्दुल हमीद परेशान।
सत्तर नंबर सवाल कि मुबारक अजीमाबादी का शेरी मजमुआ का नाम क्या है और यह कब शाये हुआ? तो शेरी मजमुआ का नाम जलवा दाग है और यह उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, ये शेर व शायरी का किताब। इकहत्तर नंबर सवाल कि अहमद फ़राज़ की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को पेशावर में। इंपॉर्टेंट सवाल है। अहमद फ़राज़ बुनियादी तौर पर किस मिजाज के शायर थे? तो बुनियादी तौर पर ये एक रुमानी मिजाज के शायर थे। वह औरतों की हुस्न व जमाल से बहुत ज़्यादा मुतासर दिखाई देते हैं। हसन नईम की पैदाइश कब और कहाँ हुई और हसन नईम की पैदाइश कहाँ हुई और उनका इंतकाल कहाँ हुआ? तो पैदाइश तो हुई थी पटना में और इंतकाल हो गया उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को मुंबई में। Next question seventy four number question है कि परवीन शाकिर की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो परवीन शाकिर पाकिस्तान के कराची में उन्नीस सौ बावन ईस्वी में पैदा हुई थी। इरफान सिद्दीकी ने कालीदास के ड्रामा मालविका अग्निमित्रम का तर्जुमा किस नाम से किया है? तो इरफान सिद्दीकी ने कालीदास का जो ड्रामा था जिसका नाम था मालविका अग्निमित्रम, इसका तर्जुमा मालवी मालिका अग्निमित्र के उन्वान से किया है। यानी कि जब इसको ट्रांसलेट कर दिए उर्दू भाषा में तो इसका नाम क्या हो गया? मालिका अग्निमित्र। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी को गोरखपुर में। ज़फ़र गोरखपुरी की शायरी की सबसे बड़ी खसूसियत क्या है? ज़फ़र गोरखपुरी की शायरी की सबसे बड़ी खसूसियत क्लासिकल और जदीद शायरी के साथ किए गए उनके तजर्बे का खूबसूरत मिलान है। इतना अच्छे तरीके से आंसर को लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन है कि शबनम कमाली के तीन शेरी मजमुआ का नाम लिखिए, यानी कि तीन शेर व शायरी की किताब का नाम बता देना है। पहला में है अनवार अकीदत, दूसरा में सोबाए अकीदत, तीसरा में फिरदौस अकीदत। आगे बढ़ते हैं। मुखम्मस नज़्म किसे कहते हैं? मुखम्मस शायरी की एक आयत है। अरबी में खम्स के मानी पाँच के होते हैं, यानी कि पाँच मिसरे की नज़्म को हम मुखम्मस कहते हैं। मुखम्मस के तीन मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं, बाद के दोनों मिसरे भी हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, निदा फाजली ने शायरी की किस सिन्फ में तबा आजमाई की है? तो निदा फाजली ने शायरी में गज़ल और नज़्म के अलावा दोहे भी कहें। इस तरह उन्होंने दोहे की सिन्फ पर भी तबा आजमाई की है, यानी कि दोहे भी लिखे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, ज़ैनुल मुलुक की मुमलकत में पहुंचकर बकावली को क्या महसूस हुआ? बकौल जब महबूब की तलाश में ज़ैनुल मुलुक के मुमलकत में पहुंचती है, देखिए बकौल नहीं रहेगा यहाँ पर, बकावली रहेगा, बकावली, ठीक है, बकावली यहाँ पर लिखा गया है, दिखा देना मैं चाहती हूँ, इस तरह बकावली लिखा जाएगा। बकावली जब महबूब की तलाश में ज़ैनुल मुलुक के मुमलकत में पहुँचती है तो उसने वहाँ देखा कि जब वहाँ पर उसने क्या देखा कि वहाँ सब लोग खुशियाँ मना रहे हैं, चारों तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, बागों में फूल खिले हुए हैं और वहाँ के मतलब आप यूँ कह सकते हैं वहाँ के चारों तरफ के वातावरण को देखकर, वहाँ के दृश्य को देखकर, मंज़र को देखकर जो बकावली है वो काफ़ी खुश होती है, ठीक है, अंदर अंदर उसे खुशी महसूस होती है।
और उसको मतलब थोड़े देर के लिए भूल जाती है कि मुझे अपने महबूब की भी तलाश करनी है। और शायद उसे इस चीज़ का एहसास भी होता है कि शायद उसे उसी मुल्क में उसका महबूब मिल जाए। एटी टू नंबर क्वेश्चन कि गज़ल अरबी के किस सिन्फ़ से माखूज़ है? तो गज़ल अरबी कसीदे के तशबीब से माखूज़ है। तशबीब का ताल्लुक़ शबाब यानी जवानी के जज्बात से है और जवानी के जज्बात में हुस्न इश्क की कैफ़ियत शामिल होती है और इस वजह से गज़ल जो है ना कसीदे के तशबीब से माखूज़ है, यानी कि गज़ल जो है ना कसीदे के तशबीब से ही बननी है, ठीक है। कसीदे का स्टार्टिंग वाला हिस्सा तशबीब कहलाता है और वही आगे चलकर गज़ल बन गया, गज़ल के नाम से मशहूर हो गया, एक सिन्फ़ बन गया, आप यूँ कह सकते हैं। एटी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि सिन्फ़ मसनवी पर पांच जुमले लिखिए, यानी कि मसनवी पर पांच सेंटेंस लिख देना है। तो मसनवी असनाफ़ शायरी की एक मशहूर सिन्फ़ है। मसनवी वह पैकर है जिसमें हर शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं, लेकिन हर शेर के बाद काफ़िया बदलता है। दो दो मिसरों के रियायत से उसका नाम मसनवी तय हुआ, क्योंकि मसनवी के मानी दो दो किया गया है। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, सलाम मछली शहरी की ज़िंदगी पर पांच जुमले लिखिए। असल नाम अब्दुल सलाम था। सलाम मछली शहरी का रियल नेम क्या था? अब्दुल सलाम। अदबी नाम सलाम मछली शहरी से मशहूर हो गए। घर के मुआशी हालात अच्छी नहीं थी, इसलिए ज़्यादा तालीम हासिल न कर सके। सियासत से दिलचस्पी थी। तहरीक आज़ादी हिंद के ताल्लुक़ से बहुत सारी नज़में कहीं। उन्हें मंजूम ख़ुतूत लिखने का भी शौक़ था। क्वेश्चन नंबर एटी फाइव है कि गीत लिखने वाले चार मुस्लिम शायरों के नाम बताइए। फर्स्ट में है बैकुल उत्साही, दूसरे में अजमल सुल्तानपुरी, तीसरे में है वसीम बरेलवी और जिसमें है ज़बीर रिजवी। आगे बढ़ते हैं फटाफट। उर्दू के किसी पांच ख़वातीन अफसाना निगारों के नाम लिखना है, यानी कि पांच ख़वातीन अफसाना निगारों के नाम लिखना है। तो फर्स्ट में तो कमर जहाँ, दूसरे में है शमीम अफ़ज़ा, तीसरे में है शकीला अख्तर, चौथे में इस्मत चुगताई और पाँचवें पर है निगार अज़ीम। ये हो गया पांच अफसाना निगार, यानी कि कहानी लिखने वाले राइटर का नाम, जो कि ख़वातीन है। एटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी कब और कहाँ पैदा हुई? डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है वो कब और कहाँ पैदा हुए थे? तो उनकी पैदाइश हुई थी बिहार के ज़िला औरंगाबाद में और कब? तो उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को। अदब के पहचान के हवाले से अदब के मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। अदब की पहचान के हवाले से आप लोगों को अदब की तारीफ़ करना है। जब कोई फ़नकार अपने फ़न का कोई नमूना पेश करता है तो आया नमूना अदब के ज़ुमरे में आता है। उसी पहचान और शनाख्त के अमल को हम अदब की पहचान कहते हैं। निसाब में शामिल मजमून अदब की पहचान अब्दुल मुगनी का एक तनकीदी मजमून है, जिसमें अदब की पहचान पर सैर हासिल बहस किया गया है और पूरा ज़ोर इस बात पर दिया गया है कि हर अदब का नाम मयारी होना ज़रूरी है, हर अदब का नामवारी होना ज़रूरी है और न ही तहरीर का अदबी होना ज़रूरी है। तो अदब की पहचान चैप्टर में आप लोग ऑलरेडी पढ़ाई हूँ, जानते भी होंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, भीमराव का ख़ानदान मुंबई जाकर क्यों बस गया? तो भीमराव का ख़ानदान मुंबई जाकर इसलिए बस गया कि उनके वालिद राम जी सितारा के एक फ़ौजी स्कूल में उस्ताद थे, जहां चंद सालों के बाद उनकी मुलाजमत ख़त्म हो गई तो उन्होंने सितारा को छोड़कर छोड़ने का फ़ैसला कर लिया और मुंबई जाकर बच्चों।
देखें यहाँ पर बच्चों नहीं रहेगा, मुंबई जाकर वो बस गए। ठीक है, मुंबई जाने का इरादा कर लिया, मुंबई जाने का इरादा कर लिया, मुंबई जाकर बसने का, यहाँ पर बच्चों नहीं रहेगा, बसने, बसने का इरादा कर लिया। ठीक है, और मुंबई जाकर बस गए। नब्बे नंबर सवाल है कि लुत्फुर रहमान की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो लुत्फुर रहमान की पैदाइश उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को ज़िला छपरा के बनियारपुर बस्ती में हुई थी। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल कि 2009 ईस्वी के सूरज ग्रहण की अहमियत बयान कीजिए। 2009 ईस्वी में जो सूरज ग्रहण लगा था उसकी अहमियत बयान करना है आप लोगों को। देखिए जवाब में लिखा गया है कि 2009 ईस्वी के सूरज ग्रहण को अपनी एक जोग्राफिया अहमियत यह है कि ऐसा सूरज ग्रहण एक सदी के बाद ही नज़र आ सकेगा। अमेरिका के एक साइंसदां जे एंडरसन, जिनका ताल्लुक अमेरिकी साइंसी अदारे नासा से है, उन्होंने 24 सालों से इस पर गहन इस ग्रहण के बारे में तरक्की पर किया। एक मिनट देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा गलत टाइपिंग हुआ है। जो जे एंडरसन थे वो एक साइंसदान थे, यानी कि साइंटिस्ट थे, और ये जो 2009 ईस्वी में ग्रहण लगने वाला था ये 24 सालों से इस लगने वाले ग्रहण पर तहकीक कर रहे थे और 200 सफ़ात पर मुश्तमिल अपना एक तहकीकी रिपोर्ट भी पेश किया था, यानी कि 200 पेज का इन्होंने एक रिपोर्ट भी पेश किया था जिसमें यह वाज़ेह किया गया है कि उस सूरज ग्रहण को देखने के लिए सूबा बिहार में वाक़ई तरेगना बहुत मुनासिब जगह है। और उसी रिपोर्ट में ये जो जे एंडरसन थे उस रिपोर्ट में जब वो रिपोर्ट पेश किए थे तो उसी में लिखा गया था कि इस सूरज ग्रहण को देखने के लिए जो सबसे मुनासिब तरीन जगह है वो क्या है, तरेगना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बानवे नंबर सवाल कि मकतूब निगारी के फ़न से अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। तो ख़ुतूत नवीसी के फ़न को मकतूब निगारी कहते हैं। ख़ुतूत निगारी बोलिए या फिर मकतूब निगारी बोलिए, बात एक ही है। उर्दू नसर की एक अहम किस्म है जिसकी रिवायत बहुत पुरानी है। यार दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों की खैरियत दरियाफ़्त करने का आसान ज़रिया है। ख़ुतूत के ज़रिए एक दूसरे से तबादला ख़यालात भी होता रहता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि मेहदी अफ़ादी को उर्दू के अलावा किन किन ज़ुबानों में महारत हासिल थी? तो उर्दू के अलावा मेहदी अफ़ादी को फ़ारसी और अंग्रेज़ी ज़ुबानों में महारत हासिल थी। चकबस्त ने कौन कौन सी डिग्री हासिल की? तो चकबस्त ने बीए की डिग्री लेने के बाद वकालत की डिग्री हासिल की थी। आगे बढ़ते हैं पंचानवे नंबर सवाल जो कि ये उर्दू ग्रामर से पूछा गया है, उर्दू कवायद आप यूँ कह सकते हैं। इसमें ज़मीर की तारीफ़ कीजिए। कवायद की ज़ुबान में इसमें ज़मीर उस लफ्ज़ को कहते हैं जो इस्म के बदले में आए, जैसे मैं, तुम वगैरह। नामों के बार बार तकरार से बचने के लिए ज़मीर का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इस्तेमाल के लिहाज से ज़मीर की तीन सूरतें होती हैं, ज़मीर गायब, ज़मीर हाजिर, ज़मीर मुतकल्लिम। ज़मीर गायब मतलब यानी वह और वह लोग, ज़मीर हाजिर यानी तुम और तुम लोग, ज़मीर मुतकल्लिम यानी कि हम और मैं या फिर हम लोग।
ज़मीर मतलब यहाँ पर आप लोगों को शॉर्टकट बता देना चाहती हूँ, ज़मीर का मतलब होता है प्रोनाउन जो कि नाम के बदले में इस्तेमाल होता है, ठीक है। परवेज़ शाहदी की पैदाइश कब हुई और उनके दो शेरी मजमुआ का नाम लिखिए। परवेज़ शाहदी पटना सिटी के लोधी कटरा मोहल्ला उन्नीस सौ दस ईस्वी में पैदा हुए थे। लोधी कटरा नाम के मोहल्ले में उन्नीस सौ दस ईस्वी में पैदा हुए थे और इनके दो शेरी मजमुआ यानी कि दो शेर व शायरी की किताब का नाम दिया गया है। पहले किताब का नाम है तसलीस हयात और दूसरे का नाम है रक़्स हयात। आगे बढ़ते हैं फटाफट। संतानवे नंबर सवाल कि निदा फाजली के तीन शेरी मजमुआ का नाम लिखिए। पहला में लिख दिया गया है आँख और ख्वाब, दूसरा में है शहर मेरे साथ चल, तीसरे में है ज़िंदगी की तड़प। आप चाहे तो अपने हिसाब से जो भी आप लोगों को किताब का नाम याद है शेर व शायरी का आप लोग लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, ये भी उर्दू कवायद से ही पूछा गया है कि इसम मारफा और इसम नकरा की तारीफ़ कीजिए। इसम मारफा जिसको हम लोग प्रॉपर नाउन कहते हैं और इसम नकरा जिसको हम लोग कॉमन नाउन कहते हैं। वह इसम जो किसी ख़ास चीज़, शख्स या जगह के नाम को ज़ाहिर करे उसे हम लोग कहते हैं इसम मारफा। जैसे कि हिमालय पर्वत, हिमालय पर्वत, तो ये को है हिमालय, यानी कि पर्वत तो ढेर सारे हैं इस दुनिया में, लेकिन एक ख़ास नाम दिया गया है हिमालय, तो ये हो गया ख़ास नाम को ही क्या कहते हैं इसम मारफा। और इसम नकरा वह इसम है जो किसी चीज़, शख्स या जगह का आम नाम को ज़ाहिर करे, आम नाम हो, जैसे कि पहाड़ एक आम नाम है जिससे पूरी जाति का बोध होता है। पहाड़ बोल दूँगी तो पहाड़ का मतलब इसमें सभी पहाड़ आ जाएंगे, एक मैं पर्टिकुलर पहाड़ का नाम नहीं ले रही हूँ, सिर्फ पहाड़ बोल रही हूँ और पहाड़ में पहाड़ की पूरी जाति आ जाएगी, तो इसी को कहते हैं हम लोग इसम नकरा। अगला है 99 नंबर क्वेश्चन कि गालिब के बचपन पर पांच जुमले लिखिए, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि उर्दू के मायानाज शायर गालिब का पूरा नाम मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब, मिर्ज़ा असदुल्ला खां और गालिब तखल्लुस रखते थे। वैसे तो इनका पूरा नाम असदुल्ला बेग खान था, लेकिन यहाँ पर इस तरह से भी आप लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप अपने हिसाब से जो अच्छा लगे आप लोग लिखिएगा कि गालिब जिनका पूरा नाम मिर्ज़ा असदुल्ला बेग खां था और इनका तखल्लुस गालिब था। चुनांचे उर्दू शायरी की कायनात में मिर्ज़ा गालिब की हैसियत से मशहूर हुए। पाँच साल की उम्र में पाँच साल की उम्र में ही गालिब के वालिद, गालिब जो है ना वालिद के साये से महरूम हो गए, यानी कि गालिब के वालिद का इंतकाल हो गया। नतीजा ये हुआ कि चचा नसरुल्लाह बेग की सरपरस्ती में परवरिश पाने लगे और कई सालों के साथ कई सालों साथ रहने के बाद नसरुल्लाह बेग भी दुनिया से मुंह मोड़ गए। यानी कि पाँच साल थे, पाँच साल के थे मिर्ज़ा गालिब तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया, और जब वालिद का इंतकाल हो गया तो चचा चचा नसरुल्लाह बेग जो है गालिब की परवरिश करने लगे। लेकिन हुआ ये कि कुछ सालों के बाद चचा नसरुल्लाह बेग का भी इंतकाल हो गया। आगे बढ़ते हैं, सौ नंबर सवाल है कि नसीम की मुख्तसर सवाना बयान कीजिए। नसीम जो है नस्ल के एतबार से कश्मीरी ब्राह्मण थे, नस्ल सॉरी नस्ल। नसीम जो है नस्ल के एतबार से एक कश्मीरी ब्राह्मण थे। उनका पूरा नाम पंडित दयाशंकर कोल था और उनके वालिद गंगा प्रसाद कोल थे। वह अठारह सौ ग्यारह ईस्वी में लखनऊ में पैदा हुए। उनका शुमार लखनऊ के बाकमाल शुअरा में होता है। उस वक्त उनके ख़ानदान की रिवायत थी कि बच्ची इब्तदाई तालीम अरबी व फ़ारसी में हासिल करते थे। चुनांचा नसीम ने भी अरबी व फ़ारसी की तालीम हासिल की। देखिए यहाँ पर आंसर में ये बताया गया है कि उस वक्त जो है नसीम के ख़ानदान की ये रिवायत थी कि बच्चे जो थे वो अरबी और फ़ारसी में तालीम हासिल करते थे। तो चुनांचा नसीम भी जो थे ना वो अरबी और फ़ारसी की इब्तदाई तालीम हासिल किए थे। एक से एक नंबर क्वेश्चन है कि मसफ़ी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो अमरोहा में हुई थी, यूपी के अमरोहा में और सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं, मुबारक अज़ीमाबादी ने हैदराबाद दक्कन के सफ़र में किससे मुलाकात की और किसके यहाँ क़याम पज़ीर हुए? तो सफ़र हैदराबाद में आपकी मुलाकात सर अब्दुल अज़ीज़ से हुई। मौसूफ़ मुबारक अज़ीमाबादी की शख्सियत से बहुत मुतासिर हुए और शर्फ मेज़बानी और शर्फ मेज़बानी की पेशकश भी की कर दी और चुनांचा मुबारक अज़ीमाबादी हैदराबाद के सफ़र में सर अब्दुल अज़ीज़ के मकान में क़याम पज़ीर हुए और उनके मकान में मेहमान बने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन कि इल्म तब पर मुबारक अज़ीम आबादी ने जो किताबें लिखे उनके नाम लिखिए। जवाब में लिख दिया गया है। मौजू पर फ़ारसी में दो किताबें लिखे थे, मिज़ानुल तब और दूसरा है तबुल कबीर। आगे बढ़ते हैं। एक सौ चार नंबर सवाल है कि परवीन शाकिर के सलाफ का वतन कहाँ है? तो हिंदुस्तान के सूबा बिहार में लहेरिया सराय दरभंगा के नज़दीक मोहल्ला चूड़ी चंदन पट्टी, मोहल्ला चंदन पट्टी परवीन शाकिर के इस्लाफ का वतन है। मोहल्ला चंदन पट्टी जो है ना ये परवीन शाकिर के इस्लाफ का वतन है, याद रखिएगा। इरफान सिद्दीकी इंतकाल किस साल कर गए? ठीक है, यहाँ पर नहीं, ये सवाल यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इरफान सिद्दीकी का इंतकाल किस मर्ज़ के वजह से हुआ था। इनका इंतकाल हुआ था ठीक है, लेकिन किस कारण हुआ, कौन से रोग, कौन सी बीमारी होने के कारण? तो देखिए इनको ब्रेन ट्यूमर हो गया था, तो इस वजह से लिखा गया है इरफान सिद्दीकी को ब्रेन ट्यूमर का आर्जा था, इसी मर्ज़ में उनका इंतकाल हो गया। ब्रेन ट्यूमर की वजह से इरफान सिद्दीकी का इंतकाल हो गया था। इरफान सिद्दीकी के मजमुए किस नाम से यकजा तौर पर शाये हुए हैं? तो दरिया के नाम से इरफान सिद्दीकी के मजमुए शाये हुए थे, यानी कि उनकी किताब का नाम क्या था? दरिया। एक सौ सात नंबर सवाल कि बच्चों के लिए ज़फ़र गोरखपुरी के कौन से दो मजमुए शाये हुए, ये भी इम्पोर्टेंट है। बच्चों के लिए इन्होंने दो किताबें लिखी थी, पहला का नाम है सच्चाइया, दूसरा का नाम है नाचरे गुड़िया। आगे बढ़ते हैं, एक सौ आठ नंबर सवाल, पेड़ पर कुल्हाड़ी गिरने से शायर किस तरह लहूलुहान हुआ? तो दरख्तों पर दरख्तों पर कुल्हाड़ी गिरने से शायर इसलिए लहूलुहान हो जाता है कि दरख्तों की कट जाने से ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिसके नतीजे में इंसान तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। यही वजह है कि शायर का लतीफ़ एहसास दरख्तों पर कुल्हाड़ी चलने से लहूलुहान होने लगता है। एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन कि बच्चों के टीवी देखने से शायर क्यों दुखी है? तो बच्चों के टीवी ज़्यादा देखने पर शायर इसलिए दुखी है कि ज़्यादा टीवी देखने की वजह से वक्ती तौर पर बच्चे तो खुश हो जाते हैं, लेकिन पढ़ाई लिखाई से बच्चे, बच्चों की रग़बत घटती चली जाती है। साथ ही बच्चों की दिलचस्पी किताबों से भी कम होने लगता है और किताबें नज़रअंदाज होने लगते हैं। इस वजह से शायर जो है बच्चों के टीवी देखने से दुख है, दुखी में है, ठीक है, दुख में है। मुग़ल बादशाह ने ताजमहल क्यों तामीर किया? मुग़ल बादशाह शाहजहाँ अपनी मलिका मुमताज़ महल से गैर मामूली और जुनून की हद तक मोहब्बत करते थे। मुमताज़ महल की ज़िंदगी का आखिरी वक्त आया तो उसने अपने शौहर से वादा लिया कि मेरे मरने के बाद मोहब्बत की निशानी के तौर पर मेरी कब्र पर एक ऐसा मकबरा बनवाइए जो रहती दुनिया तक कायम रहे। और इस वादे की तकमील में शाहजहाँ ने अपनी महबूब मलिका मुमताज़ महल के मकबरे पर ताजमहल जैसी तारीख़ी इमारत तामीर कराई, यानी कि ताजमहल बनवाया मुग़ल बादशाह शाहजहाँ ने अपनी बेगम मुमताज़ महल के लिए। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि नज़्म में शायर ने किसको बदनसीब जाते हुए पेश किया है? तो शायर ने गीता की इश्क इश्क नहीं आशिक रहेगा। शायर ने गीता के आशिक घनश्याम को गीता की जुदाई के गम में बंसी बजाते हुए, यहाँ पर बंसी रहेगा, बंसी, वही तो मैं सोच रही थी, यहाँ पर कोई तो टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पर बंसी रहेगा। नज़्म में शायर ने किसको बंसी बजाते हुए पेश किया है? तो शायर ने गीता के आशिक घनश्याम को गीता की जुदाई के गम में बंसी बजाते हुए पेश किया है, जो घनश्याम के ख्वाबों और तसव्वुर से बहुत दूर रहती थी। एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन कि हसन नईम की गज़ल गोई की खसूसियात मुख्तसरन बयान कीजिए, यानी कि हसन नईम की गज़ल गोई की विशेषताओं को बताना है। आंसर में लिखा गया है कि अज़ीमाबाद के गज़ल गो शुअरा में हसन नईम को एक खसूसियत हासिल थी। वह गज़ल में नए आहंग के शायर थे। उन्होंने उर्दू गज़ल में नए नए तजुर्बात किए और उनके साथ ही उन्होंने क्लासिकी शायरी का भी मुताला किया। चुनांचे उन्होंने गालिब और मोमिन की शायरी का भी गहरा मुताला किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अहमद फ़राज़ बुनियादी तौर पर किस मिजाज के शायर थे? तो ये एक रूमानी मिजाज के शायर थे। इसकी वजह यह है कि उनके घर का माहौल ही अदबी और शायराना था, बचपन में ही शेर कहने लगे थे। एक सौ चौदह नंबर सवाल है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी किस मदरसे से और कहाँ तक तालीम हासिल किए? तो मदरसा शम्सुल हुदा से एम ए तक ये तालीम हासिल किए थे। डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किस कॉलेज से किया था? तो पटना कॉलेज से किए थे। भीमराव अंबेडकर के साथ तलबा और असातिज़ा का कैसा सलूक था? तो भीमराव अंबेडकर मुंबई के एल्फिंस्टन हाई स्कूल में पढ़ते थे। उस स्कूल का माहौल भी भीमराव अंबेडकर के लिए बिल्कुल नामुआफिक था। भीमराव जात पात के भेदभाव के शिकार थे और यह मामला सिर्फ स्कूल के तलबा तक महदूद नहीं था, बल्कि स्कूल के असातिज़ा यानी कि टीचर भी उन्हें उन्हें जो है नफ़रत और हकारत की नज़र से देखा करते थे, यानी कि सिर्फ स्टूडेंट ही नहीं टीचर भी भेदभाव किया करते थे। आगा हशर कश्मीरी की ड्रामा निगारी पर पांच जुमले लिखिए।
पांच सेंटेंस में आगा हशर कश्मीरी की ड्रामा निगारी के बारे में लिखना है। आगा हशर कश्मीरी को उर्दू ड्रामा निगारी का शेक्सपियर शेक्सपियर कहा जाता है। यही वजह है कि उर्दू ड्रामा निगारी में आगा हशर पहले फ़नकार हैं जिन्होंने अमली ज़िंदगी के मसाइल को अपने फ़न का मौजू बनाया। चुनांचा उन्होंने अपने ड्रामों में ज़्यादातर समाजी मसाइल को शामिल किया है। हो गया बस, आप इसे लंबा भी लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। एक सौ अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि आर्यभट्ट की जाय पैदाइश और तारीख़ पैदाइश पर रोशनी डालिए। आर्यभट्ट की जाय पैदाइश के बारे में कुछ कहना मुश्किल है, लेकिन क़राइन से ये पता चलता है कि आर्यभट्ट की पैदाइश पटना के मगरिब में वाक़ई खगोल में खगोल में चार सौ बहत्तर ईस्वी को हो, हुई होगी, ये पता चलता है। एग्जैक्ट डेट नहीं पता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन कि गालिब के खुतूत के किसी एक मजमुआ का नाम बताइए। तो याद रखिएगा, गालिब के खुतूत के दो मजमुए यानी कि दो किताबें, ख़त के दो किताबें। पहला का नाम है उर्दू मुअल्ला, दूसरा का नाम क्या है? ऊद हिंदी। तो उर्दू हिंदी और उर्दू मुअल्ला, ये दोनों खुतूत का किताब का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछ सकता है कि गालिब के दोनों खुतूत के मजमुए का नाम लिखिए, तो आप लोग क्या करेंगे? यहाँ पर तो एक ही पूछा है, किसी एक मजमुआ का नाम लिखिए, किसी एक किताब का नाम लिखिए। अगर दोनों पूछ दिया तो, तो दोनों का नाम याद रखिएगा। पहला का नाम है उर्दू मुअल्ला, दूसरा का नाम क्या है? ऊद हिंदी। एक सौ बीस नंबर क्वेश्चन कि इंटरव्यू लेने वाले का नाम क्या है? इंटरव्यू लेने वाले का नाम इस्मत चुगताई और फैयाज़ रिफ़त है। दो लोग इंटरव्यू ले रहे थे बेदी से। एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन कि शहबाज की पैदाइश शहबाज की पैदाइश कब और कहाँ हुई? अठारह सौ साठ ईस्वी के आसपास सर मेरा बाढ़ बिहार में इनकी पैदाइश हुई थी। उमराव जान आदा नाविल किसने लिखा? तो मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा ने लिखा था ये नाविल। भीमराव की शादी किससे और कितने साल की उम्र में हुई? चौदह बरस की उम्र में भीमराव अंबेडकर की शादी रामाबाई नाम की लड़की से हुई। रुस्तम और सोहराब ड्रामा किसने लिखा? आगा हशर कश्मीरी ने लिखा था। रतन नाथ सरसार के नाविल का नाम लिखिए, तो इनका नाम, नाविल का नाम है शेर कहसार। मिर्ज़ा गालिब कब और कहाँ पैदा हुए? तो अपने नानीहाल आगरा में उन्नीस सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को ये पैदा हुए थे। निदा फाजली की तख्लीक मुलाकात का ताल्लुक उर्दू के किस सिन्फ़ से है? तो तनकीद से है। खड़ा डिनर के शायर का नाम क्या है और इस नज़्म का ताल्लुक किस सिन्फ़ शायरी से है? तो खड़ा डिनर के शायर का नाम सैयद मोहम्मद जाफ़री है और इसका ताल्लुक तंज़ व मज़ाह की सिन्फ़ शायरी से है, यानी कि इसमें इस नज़्म में हंसी मजाक है इस वजह से। एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि परवेज़ शाहिदी ने उर्दू में एम ए किस यूनिवर्सिटी से किया? जवाब में लिखा गया है पटना यूनिवर्सिटी। एक सौ तीस नंबर सवाल कि सितारों से ज़र्रों तक किस शायर का शायरी मजमुआ है? यानी कि सितारों से ज़र्रों तक ये जो शेर व शायरी का किताब है ये किस शायर का लिखा हुआ है? तो जगन्नाथ आज़ाद, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक सौ तीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गया।
अब यहाँ से थोड़ा लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, ये जितना भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई ये दो और तीन नंबर वाले क्वेश्चन थे, आप यूँ कह सकते हैं। अब यहाँ से पाँच नंबर वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं, चार पाँच नंबर वाले। पहला सवाल है कि ज़बीदा कौन थी, उसकी शादी के दिन कौन सा हादसा रूनुमा हुआ। ज़बीदा एक दोशेज़ा थी, उसने मैट्रिक पास कर लिया था। महबूद महमूद जो है ना उससे शादी करने पर आमादा हो गया था। हालांकि वह औरत के वजूद से खौफज़दा रहता था। महमूद जो है वो औरत से बहुत डरता था, खौफज़दा रहता था। चुनांचे वह ससुराल पहुंचा तो अचानक अनजाना सा खौफ उस पर तारी हो गया। उसकी हालत बदलने लगी, उसका सारा जिस्म कांप रहा था और ज़ुबान एकदम से बंद हो गई। शादी के घर में एक हंगामा बरपा हो गया। महमूद के दोस्त ज़बीदा के वालिदैन और सारे लोग कोशिश करके थक गए, मगर महमूद की हालत में कोई फ़र्क नहीं आया। यह बीमारी नहीं थी, वह तो सिर्फ औरत से मिलने या शादीशुदा ज़िंदगी गुजारने के लिए अपने आप को आमादा नहीं कर पा रहा था, बल्कि फ़रार का रास्ता अपना रहा था। तो इस वजह से ये सारा हादसा हुआ ज़बीदा के शादी के दिन। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, थक गया हूँ आराम करते करते, यह बात किसने किससे कही और क्यों? यह अल्फाज है बरकत अली सिद्दीकी के, जो आशियाना के एक अहम किरदार हैं। देख सकते हैं आप लोग कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया। इसी तरीके से आप लोगों को भी लिखना है। वह अपनी बीवी से मुखातिब हैं। बरकत अली रिटायरमेंट के बाद अपने बेटे और बहू के साथ रहने आए हैं। बहू बेटे फरमान बरदार हैं, उनकी हर ख्वाहिश का एहतराम करते हैं। बस सिर्फ यह नहीं चाहते कि बूढ़े माँ बाप उनके अमूर ख़ानदारी में किसी किस्म की दखल अंदाज़ी करे। बरकत अली को हर चीज़ मयस्सर थी, मगर यूँ हाथ पर हाथ धरे बैठे रहना, वक्त पर खाना खाना और आराम से लेटे रहना या किताबें पढ़ते रहना उन्हें पसंद नहीं था। इसलिए वह अपनी बीवी के साथ अपने शहर और अपने बोसीदा मकान मकान में नमक रोटी खाकर ज़िंदा रहने के लिए लौट जाते हैं और उकता कर कहते हैं कि थक गया हूँ मैं आराम करते करते, मैं चलो, अपनी बीवी से कहते हैं कि चलो हम वापस अपने पुराने वाले आशियाने में ही चलते हैं, जहाँ पर जिस घर में जिस आशियाने में हमारा हुक्म होगा, हम जो चाहे वो बनाकर खा पाएंगे, हमारा हुक्म चलेगा। ये बेटे और बहू का घर है, इस वजह से इस घर पर उनका हुक्म चल रहा है, चलो हम पुराने वाले आशियाने में ही चलते हैं, भले ही हम वहाँ पर नमक रोटी ही खाएंगे। ये सारी कहानी मैं आप लोगों को बताई भी हूँ। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि सर सैयद अहमद ख़ान ने रियाकारी से बचने बचे रहने के लिए कौन से तरीके बताए हैं? तो सर सैयद कहते हैं भला क्या है और बुरा क्या है यह मालूम करने के लिए हमको सबसे पहले कुरान का मुताला करना चाहिए, उसके बाद सुन्नत रसूल पर अमल करना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों की झूठी तारीफ़ से खुश होने के बजाय हमें यह सोचना चाहिए कि वह अच्छाइयाँ मेरे अंदर मौजूद है या नहीं।
और सबसे उम्दा तरीका यह है कि दुश्मनों की नुक्ताचीनी का जायज़ा ले लिया जाए और ख़ुद को उन बुरे कामों से बचाया जाए जिसका एहसास दुश्मनों ने दिलाया है, क्योंकि हमारा दुश्मन ही हमारी ख़राबियों को बेहतर तरीके से उजागर कर सकता है। ये सारा जो तरीका है सर सैयद अहमद ख़ान ने बताया है रियाकारी से बचने के लिए। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण का मुख्तसर तारुफ़ पेश कीजिए। सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण किसे कहते हैं और इसका तारुफ़ आप लोगों को पेश करना है शॉर्ट में। देखिए लिखा गया आंसर में कि किसी एक सैयारा या सितारा पर जज़वी या मुकम्मल साया पड़ता है तो उसे हम लोग ग्रहण कहते हैं। यानी कि किसी एक प्लानेट का किसी दूसरे प्लानेट पर जज़वी आधा या फिर पूरे तरीके से छाया परछाया परछाई या फिर साया पड़ जाता है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं कि ग्रहण लग गया है। चूँकि चांद ज़मीन का तवाफ़ करता है और ज़मीन में सूरज का ज़मीन सूरज का तवाफ़ करती है, इसीलिए चांद और ज़मीन के इस तवाफ़ के दौरान चांद का ज़मीन और सूरज के दरमियान आ जाना लाज़मी है। ऐसी सूरत में चांद का जज़वी या मुकम्मल साया सूरज पर पड़ता है, ऐसे वाक़ये को हम लोग सूरज ग्रहण कहते हैं। और अगर सूरज चांद सूरज चांद और ज़मीन के दरमियान आ जाता है तो उसे चांद ग्रहण कहते हैं। ज़रा इसको मैं अच्छे से समझा देती हूँ। देखिए आप लोग जानते हैं कि सूरज ये हो गया सन, इसके चारों तरफ पृथ्वी चक्कर लगाती रहती है। मान लीजिए ये हम लोग का पृथ्वी यानी कि ज़मीन हो गया और पृथ्वी के चारों तरफ कौन चक्कर लगाता है तो चांद चक्कर लगाता है। तो चांद चक्कर लगाते लगाते सूरज और पृथ्वी के बीच में टपक पड़ता है। इसके वजह से होता यह है कि जब हम लोग पृथ्वी से देखते हैं तो चांद, ये जो सूरज है ना, ये ढका हुआ दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि बीच में चांद आ गया है। तो इसी को कहते हैं। देख सकते हैं आप लोग, जब हम लोग पृथ्वी से देखेंगे तो सूरज ढका हुआ दिखाई देगा क्योंकि बीच में चांद आ गया है, यानी कि चांद की परछाई सूरज पर पड़ने लगती है। और इसी को कहते हैं हम लोग सूरज ग्रहण, क्योंकि सूरज ढका हुआ दिखाई देता है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि ये चांद जो है ना, चक्कर लगाते लगाते चक्कर लगाते लगाते क्या होता है, ये चांद इधर आ जाता है, ठीक है। और अब पृथ्वी जो है ना, वो सूरज और चांद के बीच में आ जाती है, जिसके वजह से पृथ्वी की परछाई चांद पर पड़ने लगता है और चांद जो चांद जो है वो ढका हुआ दिखाई देता है। तो इसको कहते हैं हम लोग चांद ग्रहण। तो I hope आप लोगों को सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण समझ में आ गया होगा। बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, उसको जरा आप लोग इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, आगा हशर कश्मीरी के ड्रामा निगारी पर एक मजमून लिखिए या फिर उर्दू तनकीद के आगाज़ व इर्तिक़ा पर रोशनी डालिए, ये आप लोग को बताना है। चलिए देखिए जवाब में लिखा गया है कि उर्दू ड्रामा निगारी की तारीख़ आगा हशर के नाम के बगैर नामुकम्मल समझी जाएगी। उर्दू ड्रामा में उनकी खदमात नाकाबिल फ़रामोश है। आगा हशर से पहले उर्दू ड्रामा निगारी अपनी परा अपनी पुरानी डगर पर चल रही थी। इस डगर से इनहराफ करके आगा हशर ने पहले उर्दू ड्रामा निगारी को एक नई राह दी है। आगा हशर पहले ड्रामा निगार है जिन्होंने ड्रामे में उसरी ज़िंदगी की हक़ाइक़ को मौजू बनाकर पेश किया है।
उसे फ़न की हैसियत दी है। आगा हशर की ड्रामा निगारी की एक खुसूसियत यह भी है कि उन्होंने मुसज्जे और मुक़फ़्फ़ा इबारत आराई की जगह अवामी गुफ्तगू और लब व लहजा को आम करने की रिवायत कायम की। इस तरह ड्रामा निगारी के असलूब में एक इनकलाब पैदा किया। मुख्तसर यह है कि उर्दू ड्रामा निगारी की रिवायत को आगे बढ़ाने और उसे मकबूल आम बनाने में आगा हशर कश्मीरी को फ़रामोश नहीं किया जा सकता है। बेशक उन्होंने उर्दू ड्रामा को मौज़ू फ़न और असलूब की सतह पर बुलंदी से आशना किया है। इस वजह से हम लोग आगा हशर कश्मीरी को फ़रामोश नहीं कर सकते, भूल नहीं सकते। जब तक उर्दू ड्रामा निगारी का नाम आएगा तब तक आगा हशर कश्मीरी का भी नाम लिया जाएगा, क्योंकि आगा हशर कश्मीरी को उर्दू ड्रामा निगारी का शेक्सपियर कहा जाता है। अगला सवाल है कि आर्यभट्ट के साइंसी कारनामों का तफसीली जायज़ा लीजिए। आज से डेढ़ हज़ार वर्ष क़ब्ल, यानी कि आज से डेढ़ हज़ार साल पहले आर्यभट्ट ने इल्म नजूम के ऐसे असूल वज़े किए थे जिनको देखकर आज के साइंसदां हैरत ज़दा हैं। सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के सिलसिले में तफसीली मालूमात आर्यभट्ट ने ही कराई। आर्यभट्ट ने एक किताब आर्य सिद्धांत और तंत्र के नाम से लिखी और पहली बार ये साबित किया कि ज़मीन गोल है और ये अपने माहौर पर घूमते हुए सूरज की गर्दिश करती है। कहा जाता है कि मशहूर माहिर इल्म रियाज़ी पाइथागोरस की भी रहनुमाई जो है वो आर्यभट्ट ने ही की थी। आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, उर्दू में नाविल निगारी पर एक मजमून लिखिए। जवाब में लिखा हुआ है कि उर्दू में नाविल निगारी की इब्तिदा नज़ीर अहमद के नाविलों से होता है। उन्होंने उर्दू को चंद इस्लाही नाविलें दी। उनके बाद रतन रात सरसार, रतन नाथ सरसार, सिर कहसार और फ़साना आज़ाद लिखकर इस फ़न को आगे बढ़ाया। अब्दुल हलीम सुरूर ने तारीख़ी नाविलों को दा, तारीख़ी ना, नाविलों की दाग बैल डाली। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद कई नाविल निगार उभर कर सामने आए, जिनमें एक बहुत ही अहम नाम मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा का है। इन्होंने उमराव जान आदा लिखकर उर्दू नाविल के फ़न को न सिर्फ फ़रोग़ ही दिया बल्कि उसे उरूज पर भी पहुंचाया। ठीक है, रुसवा के बाद प्रेमचंद और तरक्की पसंद नाविल निगार ने इस फ़न में बेशबहा इजाफ़ा किए और मर्द नाविल निगार और और ख़वातीन नाविल निगार सभी ने, सभी नाविल निगारों ने उर्दू नाविल निगार को बहुत आगे तक पहुंचाया, बुलंदी तक पहुंचाया। ख़वातीन नाविल निगारों का भी नाम दिया गया है यहाँ पर, इस्मत चुग़ताई, जिलानी बानो, खदीजा मस्तूर और हाजिरा मसरूर वगैरह वगैरह। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए। तो ज़ेर निसाब इक़्तिबास का मरकज़ी ख्याल इस्लाह है। तौबतुल नसूह नज़ीर अहमद का एक ऐसा नाविल है जो इस्लाह की नुक़्ता नज़र से लिखा गया है। वैसे तो नज़ीर अहमद के सारे नाविल इसी मकसद के तहत लिखे गए हैं, लेकिन तौबतुल नसूह में एक ख़ास मकसद औलाद की इस्लाह करना है, यानी कि अपने औलाद अपने बेटियों के लिए लिखे थे। ज़ेर निसाब इक़्तिबास से भी यही ज़ाहिर होता है कि माँ बेटी की गुफ्तगू मजहबी बातों से शुरू होती है और आखिर में फ़हमीदा और नसूह औलाद की इस्लाह का बेड़ा उठा लेते हैं।
ये सारी बात है। और ये पूरी नाविल तो मैं आप लोगों को बताई हूँ, फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा, आप लोग खैर पढ़े भी होंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, नज़ीर अहमद की नाविल निगारी का जायज़ा लीजिए। जवाब में लिखा हुआ है कि नज़ीर अहमद उर्दू के पहले नाविल निगार तस्लीम किए जाते हैं। उन्होंने अपनी बेटियों की इस्लाह की खातिर नाविलें लिखी। ज़ाहिर है कि नज़ीर अहमद ने यह नाविलें एक इस्लाही जज्बे और एक मकसद के लिए लिखे, इसलिए इन नाविलों का फ़न पर मुकम्मल उतरना नामुमकिन था। नज़ीर अहमद के सामने नाविल का कोई नमूना मौजूद नहीं था, फिर भी उन्होंने नाविल में इन सारे अज्जा को इस्तेमाल में लाया जो बाद में उसके अज्जाए तरकीबी करार दिए गए। हाँ, अलबत्ता इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि पेशकश में वह फ़नी हुनरमंदी और चाबुकदुस्ती नहीं थी जो बाद के नाविल निगारों में देखने को मिलती है। आगे बढ़ते हैं, ये और उसके बाद से आगे भी लिखा गया है, फिर भी नज़ीर अहमद ने नाविल निगारों के फ़न को फ़रोग़ दिया और उसे मकबूल आम बनाने में अहम रोल अदा किया। जैसा कि ऊपर लिखा गया है कि नज़ीर अहमद के नाविल इब्तदाई हैं, इसलिए यह ख़ामियों से पाक नहीं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि मकतूब निगारी के क्या फ़ायदे हैं, फ़ायदा बताना है आप लोगों को। जवाब में देखिए लिखा गया है कि मकतूब निगारी नसरी अदब है, नसरी सिन्फ़ अदब है। फ़न जैसा भी हो फ़ायदा तो होता ही है। मकतूब निगारी से यह फ़ायदा होता है कि वह जिस ज़माने में लिखा जाता है उस ज़माने के हालात और उसकी तस्वीर हमारे सामने होती है। ऐसा तब होता है जब मकतूब निगार फ़नकार हो। आम ख़ुतूत लिखने वालों के ख़ुतूत में यह ख़ुसूसियत नहीं पाई जाती। कहा जाता है ख़त से आधी मुलाकात हो जाती है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गालिब के अलावा कितने कलमकारों के मकातिब किताबी शक्ल में शाये हुए हैं? तो गालिब के अलावा जिन कलमकारों के मकतूबात किताबी शक्ल में मौजूद हैं उनमें सर सैयद अहमद ख़ां हाली, शिबली नुमानी, मेहदी अफ़ादी, सैयद सुलेमान नदवी, फ़ैज़ अहमद फ़ैज़, मजनू गोरखपुरी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नाम काबिल ज़िक्र हैं। अगला सवाल, उर्दू के मकतूब निगारी की इब्तिदा और इर्तिक़ा पर रोशनी डाली है। तो उर्दू में मकतूब निगारी के फ़न से इनकार की गुंजाइश नहीं, इसकी इब्तिदा का सही तयन करने के लिए दफ्तर चाहिए। हाँ, इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि ग़ालिब से क़ब्ल उर्दू के जो मकतूब निगारी के नमूने मिलते हैं उसमें अलक़ाब व आदाब के अलावा अदक और भारी अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। उसके बाद से ख़त मुकफ़्फ़ा और मुसज मुस, एक मिनट मुसज्जा, जी हाँ, इबारत में होते थे। गालिब ने इस रोश को न सिर्फ ख़त्म किया बल्कि मकतूब निगारी के फ़न को नए अलक़ाब व आदाब दिए और मरासला को मुकालमा बना दिया। अफसाने के इर्तिक़ाए इर्तिक़ा सॉरी अफसाने की इर्तिक़ा का जायज़ा लीजिए, यानी कि अफसाने की शुरुआत कैसी और कैसे इसका विकास हुआ। तो अफसाना दौर जदीद की पैदावार है। उर्दू के पहले अफसाना निगार कौन है, यह तहकीक तलब अमर है। कोई सज्जाद हैदर यिल्दिरम को उर्दू का पहला अफसाना निगार मानता है तो कोई अली महमूद को। चूँकि यिल्दिरम का अफसाना जो है नशे की पहली तरंग उन्नीस सौ में सन उन्नीस सौ में प्रकाशित हो चुकी थी और उन्नीस सौ चार में अली महमूद का अफसाना छाँव मंज़र आम पर आया था। इस बहस से क़त नज़र हम।
नज़र हम प्रेमचंद को उर्दू का पहला अफसाना निगार और उर्दू का पहला अफसाना दुनिया का अनमोल रतन को मानते हैं, जिसकी इशाअत उन्नीस सौ तीन में हुई थी। उर्दू के अफसाना निगार, उर्दू अफसाने की इर्तिका में न्याज़ फ़तेहपुरी, सज्जाद हैदर यल्दरम और मजनू गोरखपुरी का नाम अहम है। अफसाने की इर्तिका में पंडित सुदर्शन, आज़म करीवी और सुहैल अज़ीम आबादी, कृष्णचंद्र बेदी, मंटू, इस्मत चुगताई, खदीजा मस्तूर, जिलानी बानो, वाजिद, वाजिदा तबस्सुम और हाजरा मसरूर, शकीला अख्तर वगैरह ने अफसाने के इर्तिका में अपनी तख्लीक़ात से अहम रोल अदा किया है। ये लंबा चौड़ा आप लोग आंसर लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, क्या कमर जहाँ के अफसानों के मौज़ूआत पर रोशनी डालिए। कहा जाता है कि फ़नकार अपने अहद का आईनादार होता है और उसकी तख्लीक़ात उस अहद की अक्कास होती है। फ़नकार जिस माहौल में सांस लेता है, जीता है, उठता है, बैठता है, उसी उसी गर्द व पेश की हालात को अपनी कहानियों का मौजू बनाता है। कमर जहाँ ने भी अपनी कहानियों का मौजू भी असर हाज़िर के मसाइल को बनाया। आज के साइंसी व मादी दौर में इंसान जिन मसाइल से दो चार हैं, उसे कमर जहाँ ने कहानियों में बड़े खूबसूरत अंदाज में सिमोया है, समोया है। आज के हालात में मादा परस्ती के बढ़ते हुए रुझानात और अखलाकी ज़वाल कमर जहाँ की कहानियों के मौज़ूआत हैं और इस मौज़ू को उन्होंने अपने अफसानों में बड़े सादा और अंदाज़, सादा और ख़ूबसूरत अंदाज़ में पेश किया है। आगे बढ़ते हैं, कहानी का उन्वान कटी हुई शाख क्यों है, वाज़ेह कीजिए। कटी हुई शाख कमर जहाँ का एक कामयाब अफसाना है, जिस पस मंज़र में कहानी की तख्लीक हुई है उस मुनासबत से अफसाने का उन्वान कटी हुई शाख बहुत उम्दा है। उस अफसाने का किरदार मरकज़ी रुपया कमाने की, एक मिनट, इस अफसाने का जो किरदार है, मरकज़ी किरदार रुपये कमाने के लिए खलीजी ममालिक यानी कि दूसरे ममालिक दूसरे मुल्क में जाता है, वहाँ वह रुपए तो कमा लेता है लेकिन ख़ुद को मुआशरे से कटा हुआ महसूस करता है और जब अपने वतन वापस आता है तो वह अपने आप को अजनबी सा महसूस करने लगता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि अफसाने का उन्वान कहानी की मुनासबत से रखा गया है, जो मुनासिब और सही है, बिल्कुल सही रखा गया है, कटी हुई शाख। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए कि ज़ेर निसाब अफसाना आशियाना के मरकज़ी किरदार पर रोशनी डाली है। आशियाना का जो मेन कैरेक्टर है उस पर आप लोग को रोशनी डालना है। जवाब में देखिए लिखा गया है कि ज़ेर निसाब अफसाना आशियाना के मरकज़ी किरदार बरकत अली और उनकी बीवी ज़रीना है। बरकत अली नौकरी से सुबुकदोश हो चुके हैं और तन्हाई महसूस करते हुए अपने बेटे बहू के साथ रहने लगते हैं। कुछ दिनों तक तो हालात ठीक थे, लेकिन धीरे धीरे हर काम के लिए उन्हें बहू बेटे का मोहताज होना पसंद नहीं आया। उन्होंने ज़रीना से अपने दिल की बात कही। ज़रीना ने सोचा कि अपना घर अपना ही होता है, जहाँ अपनी हुक्मरानी हुई है, अपनी जहाँ अपनी हुक्मरानी होती है, यानी कि अपना घर अपना ही होता है जहाँ अपनी हुक्मरानी होती है, हम जो चाहे करते हैं, किसी का मोहताज नहीं होना पड़ता है। यह सोचकर ज़रीना ने अपने शौहर से मतलब कहती है कि हम वापस अपने घर चलें, ठीक है। शौहर क्या मतलब ज़रीना नहीं बोलती, उनके शौहर ही खुद बोलते हैं, यानी कि बरकत अली ही बोलते हैं कि चलो हम वापस अपने पुराने वाले आशियाने में ही चलते हैं। तो यह सोचकर ज़रीना ने फिर अपना आशियाना आबाद करने का सोच लिया, ठीक है। वापस अपने घर वो लोग चले जाते हैं। सुहैल अज़ीमाबादी के बारे में कम अज़ कम दस जुमले तहरीर कीजिए, यानी कि दस सेंटेंस में आप लोग को सुहैल अज़ीमाबादी के बारे में लिखना है। जवाब में लिख दिया गया है कि सुहैल अज़ीमाबादी उर्दू के मारूफ अफसाना निगार हैं या प्रेमचंद स्कूल के अफसाना निगार कहे जाते हैं। उनका असल नाम मुजीबुर रहमान था। उनके दो बेटे लतीफ़ुर रहमान और शानुर रहमान। सुहैल अज़ीमाबादी ने ऑल इंडिया रेडियो की मुलाजमत की। इस सिलसिले में श्रीनगर कश्मीर भी गए। सुहैल अज़ीमाबादी ने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा उर्दू की तरवीज व इशाअत में गुजारा। उसके तहत वह छोटा नागपुर भी गए और साल सात सालों तक उर्दू की तरवीज व इशाअत का काम अंजाम देते रहे। सुहैल अज़ीमाबादी के अफसानों का दूसरा मजमुआ नए पुराने हैं जो उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में शाये हुए थे। आगे बढ़ते हैं फटाफट अगला सवाल, अफसाना फ़रार का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए। मोहम्मद मोहसिन का अफसाना फ़रार नफ्सियाती अफसाना है, यानी कि एक साइकोलॉजिकल स्टोरी है। इस अफसाने का मरकज़ी किरदार महमूद है। अफसाना निगार ने इसके किरदार का नफ्सियाती तजुर्बा किया है। महमूद हुसूल तालीम के लिए सरगर्दां रहता है और वह आम नौजवानों के बरख़िलाफ़ एक ऐसी मिसाली ज़िंदगी गुजारना चाहता है जो एक अच्छे और होनहार तालिब इल्म की शनाख्त हो। कभी कभी दोस्तों के वरगलाने पर सैर व तफरीह की तरफ भी माइल हो जाता है। वह एक नफ्सियाती उलझन का शिकार रहता है। बचपन में ही अपनी माँ की सख्त मिजाजी, शिद्दत पसंदी और मर्द पर औरतों की हुक्मरानी ने लाशऊरी तौर पर उसे औरत से बिल्कुल मुख्तलिफ़ कर दिया था। मतलब कि औरत से वो बहुत ज़्यादा खौफ ज़दा रहता था, ठीक है। और आगे देखिए, हुसूल तालीम के बाद अच्छी सी मुलाज़मत मिल जाती है, फिर शादी होती है, लेकिन उसे उस ज़हनी खलफशार की वजह से उसकी ज़िंदगी जो है, उसकी अज़दवाजी ज़िंदगी अधूरी और नामुकम्मल रह जाती है। ज़िंदगी की यही कश्मकश इस अफसाने का मरकज़ी ख्याल है जिसे अफसाना निगार ने महमूद के किरदार की शक्ल में हमारे सामने पेश किया है। आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं फटाफट, रया मजमून का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए। तो जवाब में लिखा हुआ है कि सर सैयद ने अपने मजमून में रिया के सही मफ़हूम की वजाहत की है और कहा है कि लोग आम तौर पर रिया का तजज़िया यूँ करते हैं कि दिल में बात कुछ हो और ज़ाहिर में कुछ कहा जाए, लेकिन रिया सिर्फ वहीं तक महदूद नहीं है, बल्कि अक्सर ऐसा होता है कि समझने वाला खुद मुगालते में रियाकारी का मुर्तकब हो जाता है। और सर सैयद के नज़दीक रियाकारी का ताल्लुक़ ज़ाहिरी अमल या रद्द अमल से नहीं है, बल्कि रिया इस दाखिली ज़हनी रिया जो है उस दाखिली ज़हनी पेचीदगी का नाम है जो कभी दोस्तों के झूठी तारीफ़ से पैदा होती है और कभी दुश्मन की खूबियों को ऐब बताकर ज़हनी इंतशार में डाल देता है। नतीजा यह होता है कि आदमी अपनी खुद एतमादी खो देता है और अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं कर पाता है। ये लंबा चौड़ा आप लोग आंसर लिख सकते हैं।
पढ़ भी देती हूँ, चलिए। इस कश्मकश के मौके पर अगर गौर किया जाए तो इंसान के दुश्मन दोस्त के मुकाबले में नुकसानदा साबित होते हैं। यह बिल्कुल सच है कि दुश्मन सिर्फ ऐब जोई करता करता है, लेकिन दोस्त तो झूठी तारीफ़ करके मुगालते में ही डाल देता है। आप लंबा चौड़ा आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। अगला सवाल है कि शामिल निसाब मकतूब शहबाज का खुलासा पेश कीजिए। तो अब्दुल गफूर शहबाज ने ज़ेर निसाब मकतूब अपनी बेटी सुगरा को लिखा है। मकतूब के ज़रिए उन्होंने यह मालूम किया है कि उनकी वालिदा यानी उनकी बेगम उन्हें ख़त क्यों नहीं लिखती। साथ ही उन्हें उन्होंने बेटी से यह भी दरियाफ़्त किया है कि वो अपना सबक याद कर रही हैं या नहीं। ख़त में ये अपनी दोनों बेटियों के लिए दुआएं भी करते हैं कि तालीम हासिल करके बेहतर से बेहतर ज़िंदगी गुजारने की अहल हो जाएं। ख़त में उन्होंने यह भी लिखा है कि मुहर्रम की छुट्टी में वह ज़रूर आएंगे। उन्होंने अपने ज़ख्म और उसकी तकलीफ़ के बारे में भी लिखा है और फ़िलहाल उसमें आराम है के बारे में भी लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रुकैया भाभी का सरापा कम से कम दस जुमलों में तहरीर कीजिए। कम से कम दस सेंटेंस में आप लोग को लिखना है। देखिए जवाब में लिखा गया है कि रुकैया भाभी की ज़ात सरापा रोशनी थी, ऐसी रोशनी जो खुद जलकर दूसरों के अंधेरे को दूर करती है। भाभी हमदर्दी की मूरत थी, एसार वफा उनमें कूट कूट कर भरी थी, दूसरों के काम आना उनकी फितरत में शामिल था। वह लेक्चरर थी और ट्यूशन भी पढ़ाती थी। एक गरीब लड़की को अपने खर्च से पढ़ा पढ़ा रही थी। घर की सारी ज़िम्मेदारियों को वह बखूबी पूरा कर रही थी और उनका दिल हमदर्दी से लबरेज़ था। उनके मिजाज में नरमी और सादगी थी। रुकैया भाभी का सरापा एक देवी से कम नहीं था। जी हाँ, देवी की मतलब देवी से तुलना की गई है एक तरह से। अगला सवाल देखिए, नज़्म मुनाज़िर कुदरत का खुलासा पेश कीजिए। अब जो कविता है मुनाज़िर कुदरत उसका ओवरव्यू करना है। जवाब में देखिए लिखा गया है कि नज़्म मंजरी शायरी का एक नज़्म मंजरी शायरी की एक अच्छी मिसाल है। नज़्म का यह पस मंज़र यह है कि शायर ने एक बार देहरादून का सफ़र किया। देहरादून सूबा उत्तरांचल का सदर मुकाम है और पुराने ज़माने से ही खूबसूरत पहाड़ी इलाके में शुमार किया जाता है, ठीक है। उसके बाद से आप यूँ कह सकते हैं कि पहाड़ी इलाके को वहाँ पर देखते हैं शायर, घूमने के लिए जाते हैं और वहाँ की खूबसूरती को, वहाँ के कुदरती मंज़र को देखकर वो सारी चीज़ें जो है ना इस नज़्म यानी कि मनाज़िर कुदरत नाम की इस कविता में बयान कर देते हैं। वही बात है, दौरान सफ़र में जो कुछ देखा उसे शेर के क़ालिब में ढाल दिया, बस नज़्म में ढाल दिए। जो कुछ भी देखे रहते हैं वहाँ की खूबसूरती को बयान करते हैं। तो लंबा चौड़ा आप लोग आंसर लिख सकते हैं। लिखा हुआ भी है कि देहरादून एक पहाड़ी मुकाम है, पहाड़ की बुलंदी और वहाँ की खामोशी देखने के काबिल है। अगर दिल नुक्ता शनास हो तो उस वीराने और बुलंदी पर खुदा की कुदरत और उसके वजूद को महसूस किया जा सकता है। यहाँ के पहाड़ों की खामोशी अपनी ज़ुबान हाल से कह रही है कि अगर देखने वाली आंखें हैं और दिल एहसास है तो उस वीराने और ख़ामोशी में भी कुदरत के हसीन नज़ारों को की देखा जा सकता है और महसूस किया जा सकता है। हम नज़्म हम हम नौजवान हैं का ख़ुलासा पेश कीजिए। नज़्म ये जो कविता है हम नौजवान हैं, इसका खुलासा तहरीर करना है। देखिए नज़्म में से कोई भी एक नज़्म आप लोगों को ज़रूर खुलासा करने के लिए कहेगा, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा। जवाब में लिखा गया है कि परवीन शादी की नज़्म हम नौजवान हैं तकनीक के लिहाज से एक जदीद नज़्म है। नज़्म में शायर ने मौजूदा ऐद के नौजवानों की जज्बात की तर्जुमानी की है। जवानी के ज़माने में नौजवानों के दिलों में क्या क्या जज्बात उभरते हैं और वह मुआशरे से क्या चाहता है, उन्हीं कैफियत को शायर ने बड़े सलीक़े के साथ नज़्म में समोया है समोया है। और जिस तरह बच्चे अपने पसंदीदा चीज़ों को पाने के लिए ज़िद करते हैं, ठीक उसी तरह जवानी के जोश व जज्बात में इंसान इस कदर बहकने लगता है कि हर पसंदीदा चीज़ को हर हाल में हासिल करने की कोशिश करता है। मज़कूरा नज़्म परवेज़ शादी ने कोलकाता में नौजवानों के एक इजलास में पढ़ा था, जिसमें नौजवानों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। इसी कसरत को देखकर शायर ने इस नज़्म में नौजवानों के जज्बात की उभरती भरपूर तर्जुमानी की है। ठीक है, नज़्म खड़ा डिनर का खुलासा कीजिए। अब यहाँ पर खड़ा डिनर का खुलासा करना है। खड़ा डिनर सैयद मोहम्मद जाफ़री की नज़्म है और यह एक मज़ाहिया नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने अपने मखसूस मज़ाहिया अंदाज़ में खाना खाने के इस जदीद वज़े को मज़ाह का निशाना बनाया है, जिसे अंग्रेज़ी में बफेट सिस्टम या फिर बफेट डिनर कहा जाता है। खाने का यह तरीका मगरबी तहज़ीब से हमारे यहाँ आया है और सच तो यह है कि हमारे मशरक़ी तहज़ीब के मुना नामुनासिब है, लेकिन असर हाज़िर में जिस तरह मगरबी तहज़ीब व मुआशरे की असरात आम होते जा रहे हैं, इसकी लहर खाने के वज़े और उसके तरीके पर पड़ चुकी है। इस तरह आज वो आज बफेट सिस्टम यानी कि बफेट डिनर का तरीका हमारे यहाँ भी आम हो गया है। शायर की निगाह में खाने का यह तरीका मुनासिब और बेहतर नहीं है, इसलिए शायर ने इस तरीक़े ताम को मजाक उड़ाया है और पांच बंद की इस नज़्म में शायर ने बफेट डिनर में मुनहकम शुरका और मुख्तलिफ़ तस्वीर पेश की हैं जो मज़ाक से भरपूर हैं, यानी कि पूरी तरीके से मजाक उड़ा दिए हैं बफेट सिस्टम का शायर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, मसनवी ज़हर इश्क का खुलासा पेश कीजिए। अब यहाँ पर मसनवी जो ज़हर इश्क है ना, इसका खुलासा पेश करना है। देखिए जवाब में लिखा गया है कि मसनवी के इस इक़्तिबास में मसनवी निगार ने एक सौदागर की लड़की का जिक्र किया है और उसकी दाखिली और ख़ारजी खूबियों का जिक्र किया है। मसनवी निगार सौदागर के पड़ोस में रहता है और इसलिए वह उसकी दौलत व शोहरत से वाकिफ़ था। सौदागर आला ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। उसकी एक लड़की थी जो बड़ी खूबसूरत थी। मसनवी निगार ने उसका सरापा बड़े खूबसूरत अंदाज़ में बयान किया है और पेश किया है। लड़की में ज़ाहरी खूबियों के साथ उसमें किरदार की भी खूबियाँ थीं। उसे शेर गोई का भी बहुत ज़्यादा शौक़ था। आगे की कहानी यह है कि आसमान पर बादल छाया हुआ था, मौसम खुशगवार था। मसनवी निगार मौसम से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए अपनी छत पर गया। सौदागर की बेटी पर उसकी नज़र पड़ी जो अपनी सहेलियों के साथ छत पर तफरीह की गर्ज़ से आई थी। सहेलियों के चले जाने के बाद वह छत पर अकेली रह गई। दोनों की नज़रें मिली और दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे। रफ्ता रफ्ता शाम हो गई और लड़की की कनीज़ छत पर आई।
आती है और लड़की से कहती है कि उसकी माँ ने उसे बुलाया है। गर्ज़ देखते देखते यह सहर अंगेज़ माहौल ख़त्म हो गया और लड़की जो है ना नीचे चली जाती है। अब जज्बा इश्क, ये जो मसनवी है, इसका खुलासा पेश करना है आप लोगों को। जवाब में लिखा हुआ है कि जज्बा इश्क तवील मसनवी है, जिसमें रमज़िया और बज़मिया दोनों तरह की तवील दास्तानें बयान हुई हैं। इसमें इश्क व मोहब्बत की दास्तान की दास्तान को खुसूसी अहमियत दी गई है। पेश नज़र मसनवी में दिल्ली के एक रईस ख़ानदान के एक नौजवान के इश्क व मोहब्बत की कहानी है। इस दास्तान इश्क का एक अजीब पहलू यह है कि वह नौजवान अपनी बीवी पर ही आशिक हुआ रहता है, ठीक है, और आखिर में उसकी बीवी जो है ना बहुत तेज़ उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है और उसकी बीवी का इंतकाल हो जाता है। पूरी मसनवी तो मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ, खैर आप लोग पढ़े भी होंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, नज़्म हम जवा हम नौजवां हैं का मरकज़ी ख़्याल पेश कीजिए। तो देखिए, परवेज़ शादी की नज़्म हम नौजवां हैं का मरकज़ी ख़्याल नौजवानों की अंदरूनी कैफ़ियत की तर्जुमान है। इस नज़्म में शायर ने मौजूदा दौर के नौजवानों की जज्बात की भरपूर तर्जुमानी की है। नौजवानी के ज़माने में एक नौजवान के दिलों में क्या क्या जज्बात उभरते हैं, इस नज़्म में उन जज्बात को पेश किया गया है और शायर के यही ख़यालात नज़्म का मरकज़ी ख़्याल है। यही है थीम इस नज़्म का, यही है मरकज़ी ख़्याल। आगे बढ़ते हैं, बिजली का खंबा का खुलासा पेश कीजिए। देखिए ये भी नज़्म है बिजली का खंबा। मैं बोल रही हूँ ना, किसी ना किसी एक नज़्म का खुलासा करने के लिए आप लोग के एग्ज़ाम में आएगा ही आएगा, नहीं तो मसनवी का आएगा। एक मसनवी और नज़्म में से कोई भी नज़्म आ जाएगा खुलासा करने के लिए, तो ये तैयार करके रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए बिजली के खंबा नाम का नज़्म का खुलासा करते हैं। यहाँ पर जवाब में लिखा गया है कि निदा फ़ाज़ली की नज़्म बिजली का खंबा आज़ाद नज़्म है। नज़्म में साइंसी ईजादात पर रोशनी डाली गई है और इस हकीकत से पर्दा उठाया गया है कि साइंसी ईजादात व तरक्कियों के नतीजे में मुआशरे में जो ख़राबियाँ आई हैं उनमें अखलाक की गिरावट भी है। इन खामियों के ताल्लुक़ से शायर ने बदअखलाकी और अफरा तफरी की तरह इशारों में मुतवज्जह किया है और यह एक अखलाकी नज़्म है। दूसरी नज़्म हम नौ हम दूसरी नज़्म जो है, नज़्म बहुत आसान थी पहले, यह भी आज़ाद नज़्म है। इस नज़्म में निदा फ़ाज़ली ने आज़ाद नज़्म के फ़नी उरूज़ को बयान किया है। इशारती ज़ुबान का इस्तेमाल करके शायर ने यह कहा है कि इब्तिदा में नज़्म कहना निस्बतन आसान था। अदब अपने अहद के आईनादार होता है और शायरी भी उस आफाकी उसूल से अलग नहीं, इसलिए बदलते हुए सियासी हालात और मजहबी शिद्दत पसंदी ने नज़्म के आहंग को भी धीरे धीरे या रफ्ता रफ्ता बदल दिया है। दौर हाजिर के बदलते हुए मुआशरती कदरों और सियासी बेअसूली से नज़्म भी मुतासिर हुई है और कीमियत के लिहाज से उर्दू शायरी में नज़मों का अच्छा ख़ासा सरमाया या ज़ख़ीरा मौजूद है और आलमी सतह पर इसे मकबूलियत हासिल है, लेकिन फ़िक्र व ख़्याल के लिहाज से धीरे धीरे खोखली होती जा रही है और शायर की ज़ुबान में जो है आगे तो लिखा ही नहीं गया है, मतलब यहाँ पर बताया जा रहा है कि नज़्म निस्बतन पहले लिखना आसान था, अब जो है ना शेर व शायरी धीरे धीरे लिखना मुश्किल हो रहा है और धीरे धीरे ये खोखली होती जा रही है। लंबा चौड़ा ई टी सी, मतलब आप लोग ज़रूरी नहीं है कि जितना लंबा ये लिखा गया है उतना ही लंबा लिखेंगे, आप लोग अपने हिसाब से।
काट छाट कर लिख सकते हैं, ठीक है। अपने लफ्ज़ों में, अपने भाषा में लिखना है और ज़्यादा लंबा भी नहीं लिखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, सैयद मोहम्मद जाफ़री की मज़ाहिया शायरी पर दस जुमले लिखिए। सैयद मोहम्मद जाफ़री जिस तरह की शेर व शायरी करते हैं, हंसी मजाक वाली शायरी, तो उस पर आप लोगों को दस सेंटेंस लिखना है। देखिए जवाब में लिख भी दिया गया है कि उर्दू की मज़ाहिया शायरी की रिवायत को फ़रोग़ देने में सैयद मोहम्मद जाफ़री का भी नाम अहम है। उन्होंने अपनी मज़ाहिया शायरी में खड़ा डिनर यानी बफेट सिस्टम, बफेट डिनर को तंज़ तंज़ का निशाना बनाया है। उन्होंने खाने के इस तरीके को घोड़ दौड़ कहा है। शायरी की मुनासबत से यह उन्वान बड़ा जचा और तला हुआ है। मज़ाहिया शायरी में इनका यह मजमुआ एक अहम इजाफ़ा है। जाफ़री की ज़ुबान में पुख्तगी भी है और मज़ाह की चाशनी भी। उनकी शायरी उरूज़ व वज़न और कवाफ़ी और अल्फाज व तराकीब के मेयार से मेयार से एक मिनट रुक जाए, मेयार से नहीं, उरूज़ व वज़न और कवाफ़ी और अल्फाज व तराकीब के मेयार पर पूरे उतरते हैं, ठीक है। लिहाजा हम यह कह सकते हैं कि सैयद मोहम्मद जाफ़री जो है एक आला दर्जे और बुलंद पाया मज़ाहिया शायर हैं। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, देखिए अब यहाँ पर शेर की तशरीह करने के लिए बोलता है कि दर्ज ज़ैल में से किसी दो अशआर की तशरीह करें या फिर तीन अशार की तशरीह करें, तो वहाँ पर पांच अशार दिए रहेंगे, यानी कि पांच शेर दिए रहेंगे और पांच में से बोलेगा इसमें से किसी दो की तशरीह कीजिए या फिर तीन की तशरीह करने के लिए बोल सकता है। तो शेर की तशरीह कैसे करना है ये आप लोगों को देखिए यहाँ पर दिखाया भी गया है, खुलासा भी किया गया है। अंदाज़ा आप लोग लीजिएगा, आइडिया लीजिएगा कि कैसे आप लोग को शेर की तशरीह करना है। हालांकि यहाँ पर तशरीह बहुत ही कम लफ्ज़ों में किया गया है, लेकिन आप लोग मतलब कोशिश कीजिएगा कि थोड़ा ज़्यादा सेंटेंस लिखें। देखिए शेर है कि कहानी दौर जुनूं की कहे तो किससे नईम, जहाँ में हमसा कोई गमशार हो तो कहे। इसका तशरीह यहाँ पर किया गया है कि पेश नज़र शेर मक्ता का है। शायर कहता है कि दीवानापन की कहानी किससे कहें, अलबत्ता इस दुनिया में अगर कोई हमारे जैसा ही गम का मारा हो और गम का समझने वाला हो तो कह सकते हैं ना। तो इसको आप और लंबा चौड़ा करके लिख सकते हैं। अगर आपको पता है कि इस ये जो शेर है किस शायर के द्वारा लिखा गया है तो उसको लिख दिए कि ये जो शेर है ये इस शायर के शेर से लिया गया है, इस शायर की गज़ल से लिया गया है। उसके बाद से इसमें शायर कहता है कि दीवानापन की कहानी किससे कहें, अलबत्ता इस दुनिया में अगर कोई हमारे जैसा गम का मारा हो, गम को समझने वाला हो तो हम कहें ना, लेकिन हमारे जैसा इस दुनिया में कोई गम का मारा नहीं है। तो मैं अपने दौर जुनूँ यानी कि अपने इश्क की कहानी, अपने जुनूँ की कहानी कहे तो किससे नईम, यानी कि ये जो लाइन है, ये जो शेर है, ये हसन नईम की शेर है। तो आप लोग इस तरह से लिख सकते हैं कि पेश नज़र शेर हसन नईम की गज़ल से माखूज़ है और इसमें हसन नईम यानी कि शायर जो हैं वो कहते हैं कि दीवानापन की कहानी हम किससे कहें, हमारे जैसा अगर कोई गम का मारा हो, गम को समझने वाला हो तो ना हम कहें, लेकिन यहाँ पर इस दुनिया में, इस जहाँ में हमसा कोई गमशार है ही नहीं, तो हम अपने दौर जुनून की कहानी किससे कहें। इस तरह से आप अपने लफ्ज़ में, अपने भाषा में लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि जिस तरह ये किताब में लिखा गया उसी तरीके से लिखेंगे, आप अपने हिसाब से किताब से भी बेहतर तरीके से लिख सकते हैं, तो लिखने की ज़रूर कोशिश करें। आगे बढ़ते हैं, अगले शेर की तशरीह की गई है। अगला शेर है कि गए मौसम में जो खिलते थे गुलाबों की तरह, दिल पर उतरेंगे वही ख्वाब अजाबों की तरह। तो तशरीह इस शेर का किया गया है कि इस वक्त मेरे सामने जो शेर तशरीह तलब है वह परवीन शाकिर की गज़ल का मतला है। देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा गया है, परवीन शाकिर का ये शेर है। और इस शेर में वह कहती हैं कि जब किसी इंसान का दिल मसलन गुलाब महबूब के दीदार से खिला रहता था, लेकिन जब दोनों के दरमियान दूरी की राहें कायम हो जाती है तो वही चीज़ें ख्वाब की शक्ल में अजाब व तकलीफ़ बनकर उतरने लगती हैं। ठीक है, यानी कि गए मौसम में जो खिलते थे गुलाबों की तरह, जब लोग हमारे अपने थे, हमारे पास रहते थे तो हम गुलाबों की तरह खिला करते थे, लेकिन जब वही लोग हमसे दूर हो गए हैं तो उन्हीं लोगों की यादें जो है ना ख्वाब में अजाबों की तरह आ रही हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, राख के ढेर पर अब ये रात बसर करनी है, जल चुके हैं मेरे खेमे मेरे ख्वाबों की तरह। अब इस शेर का तशरीह यहाँ पर किया गया है कि पेश नज़र शेर में परवीन शाकिर कहती शाकिर कहती हैं कि ख्वाब टूट कर चूर चूर हो चुके हैं, अब मुझे रात इस राख के ढेर पर ही बसर करनी है, चूँकि मेरा आशियाना भी जलकर राख का ढेर बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला शेर है कि सात दीद की आरिज़ है गुलाबी अब तक, अव्वली लम्हों की गुलरा गुलनार हिजाबों की तरह। पेश नज़र शेर में परवीन शाकिर कहती हैं कि दीदार के लम्हे अब तक गालों से अया हैं, जो पहले पहल महबूब को देखकर गुलाब की तरह खिल जाता था, यानी कि पहल पहली मुलाकात हमको अभी भी याद है, अभी भी गुलाबी है, जब तुम पहली बार हमसे मिले थे। नेक्स्ट यहाँ पर है कि काम इस शिकवे तन्हाई से क्या चलता है, तू अकेला है कि दुनिया से जुदा चलता है। अब इस शेर का तशरीह यहाँ पर किया गया है कि इस वक्त जो शेर मेरे सामने तशरीह तलब है वह उर्दू के मारूफ शायर इरफान सिद्दीकी की गज़ल से माखूज़ है। इस शेर में शायर कहता है कि तन्हाई का शिकवा और गिला करने से कोई काम नहीं बुनने बनने वाला। यह तसव्वुर गलत है कि इंसान अकेला है, बल्कि यह दुनिया भरी पूरी भरी पूरी है और इस दुनिया से जुदा होकर नहीं जिया जा सकता। मतलब कि यहाँ पर बोला जा रहा है इस शेर की तशरीह, इस शेर का अर्थ ये है कि तन्हाई का शिकवा और गिला करने से कोई काम नहीं चलने वाला है। इस दुनिया में तुम अकेले ही नहीं हो, इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो कि अकेले हैं, तो क्या उनका काम नहीं चल रहा है? बेशक उनका काम चल रहा है, तो तुम भी इस दुनिया में अकेले नहीं हो। इस वजह से तुम तन्हाई का गिला शिकवा मत करो कि तुम ही इस दुनिया में अकेले हो, पूरी दुनिया तुम्हारे साथ है और दुनिया के बिना तुम, तुम्हारी ज़िंदगी, मतलब तुम ज़िंदगी जी ही नहीं सकते हो। पूरी दुनिया तुम्हारे साथ है। ठीक है, तो ये लंबा चौड़ा आप लोग तशरीह कर सकते हैं। अगला शेर है कि रंग रंग आसान है, पहचान लिए जाते हैं, देखने से कहीं खुशबू का पता चलता है। तो पेश नज़र शेर का मतलब यह है कि रंग जैसे सुर्ख, जर्द और सब्ज़ वगैरह को हम आसानी से पहचान लेते हैं। यह रंग ही शनाख्त है, लेकिन खुशबू का कोई रंग नहीं होता, उसे ज़ाहिरी सूरत में देख नहीं सकते हैं और ना पहचान सकते हैं, बल्कि उसे रूह महसूस उसे रूह महसूस कर सकती है और दिल की आँखों से ही देखा जा सकता है। यानी कि रंग को तो हम आसानी से पहचान लेते हैं कि कौन सा रंग है, लेकिन अगर बात हो खुशबू की तो खुशबू को हम देख कर नहीं पहचान सकते, उसे सूंघना पड़ता है, यानी कि इसको हम दिल की आँखों से ही देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, लहर उठे कोई दिल में तो किनारा लग जाए, यह समंदर है यहाँ हुक्म हवा चलता है। इस शेर की भी तशरीह की गई है कि पेश नज़र शेर में शायर कहता है कि आदमी दिल के हाथे मजबूर दिल के हाथों मजबूर है, दिल ही की बदौलत आदमी गिरफ्तार बला होता है और इसी की बदौलत निजात भी हासिल करता है। शायर ने दिल को समुंदर से तशबीह दी है और समुंदर में हवा का हुक्म चलता है। अगला शेर है कि पाँव में खाक की जंजीर पड़ी है कब से, हम कहाँ चलते हैं नक्श कफ़े पा चलता है। तो इस शेर की तशरीह भी कर दी गई है कि पेश नज़र शेर में शायर कहता है कि हर आदमी को अपने वतन से मोहब्बत होती है, शायर को भी अपने वतन से मोहब्बत है और उसके वतन में खाक के वतन की जंजीर जो है वो पड़ी हुई है और इस वजह से वो कहाँ चलता है, उसके पाँव के निशान चलते हैं, नक्श कफ़े पा चलता है। ठीक है, अगला सवाल कि सिन्फ़ मरसिया जो है, सिर्फ सिन्फ़ मरसिया से अपनी तफसीली वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। तो उर्दू के शेरी असनाफ में मरसिया मशहूर सिन्फ़ है। मरसिया अरबी लफ्ज़ है और अरबी लफ्ज़ रिसा से बना है, जिसके मानी रोने मातम करने के है। इसमें मरने वाले के औसाफ बयान किए जाते हैं और उसकी मौत पर रंज व गम का इजहार किया जाता है। शायरी की इस्तिलाह में मरसिया इसी को कहते हैं। उर्दू शायरों में यह सिन्फ़ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु और शुहदाए करबला की शहादत के वाक़यात बयान करने और रंज व गम के इज़हार करने के लिए मखसूस होकर रह गई है। इनके अलावा बाकी लोगों की मौत पर रंज व गम का जो इजहार किया जाता है नज़्म की सूरत में, उसे हम लोग शख्सी मरसिया कहते हैं। मरने वालों की खूबी और औसाफ का ज़िक्र करके इस पर अफसोस का इजहार करना मरसिया का बुनियादी वस्फ़ है। मरसिया के अज्ज़ाए तरकीबी भी यहाँ पर बता दिए गए हैं, चेहरा, रुखसत, आमद, सरापा, रिज्ज़, जंग, शहादत और बीन। ठीक है, अगला सवाल है कि मसनवी गुलजार नसीम का खुलासा लिखिए। तो जवाब में लिखा गया है कि मसनवी गुलजार नसीम के इस इक़्तिबास में बकावली के आने और उसके वज़ीर बनने की तस्वीर कशी की गई है। बादशाह ज़ैनुल मुल्क के दरबार में पहुंचकर अपनी गैर मामूली और सहरंगेज़ शख्सियत की वजह से वज़ीर बन जाती है बकावली और फिर अपने महबूब की तलाश करती रहती है। बकावली की परेशानी का भी ज़िक्र किया गया है। वो अपने महबूब को जंगल और बियाबान में तलाश करती हुई ज़ैनुल मुल्क के दरबार में पहुंचती है तो यहाँ का मंज़र ही कुछ और देखती है। हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ थी, चमन शगुफ़ों से खिला हुआ था। बताया गया है कि वह जैसे वह जिसे तलाश कर रही थी वह उसी जगह मौजूद है।
जिस जगह पर वो आई रहती है। बकावली जो है परीज़ाद थी, यानी कि एक परी थी और आदमी ज़ाद बनकर सुल्तान की तरफ आती हुई सवारी के सामने खड़ी हो गई। यहाँ उसके मुकालमे को भी पेश किया गया है जो सुल्तान और बकावली के दरमियान होता है। वो अपने को इब्ने फ़िरोज़ बताती है और बादशाह उसकी सहरंगेज़ शख्सियत से मुतासिर होता है और उसे अपने दरबार में वज़ीर मुकर्रर कर लेता है। और इक़्तिबास इक़्तिबास के आखिरी हिस्से में मुकालमे का जो कमाल दिखाया गया है वह इस हिस्से की जान है, यानी कि लास्ट में जो बताया गया है, जो भी चीज़ें बताई गई हैं इस मसनवी के लास्ट में, वो इस हिस्से की जान है। मतलब कि बहुत ही अच्छे तरीके से लास्ट में इसकी एंडिंग भी की गई है। ये सारी चीज़ आप लोग लंबा चौड़ा लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल कि ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात क्या होंगे। तो ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात इंतहाई तौर पर ख़तरनाक हो सकते हैं, यानी ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने के नतीजे में ज़मीन का दर्जा हरारत तेज़ी से बढ़ेगा और पहाड़ पर पहाड़ों पर जमे बर्फ़ के बड़े बड़े टुकड़े जो हैं तेज़ी से पिघल पिघलने लगेंगे, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा यानी कि पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ेगा और बढ़ने से बड़े बड़े जो बर्फ़ के तोंदे हैं वो पिघलने लगेंगे, जिसके नतीजे में सतह समुद्र में तेज़ी से इजाफ़ा होगा। और इस सिलसिले में माहिर माहौलियत की राय यह है कि सतह समुद्र के इजाफ़े के नतीजे में कई जज़ीरों के समुंदर में डूब जाने का ख़तरा है। मसलन पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश का कुछ इलाका, हमारे मुल्क के बाद साहिली इलाके और मालदीव जज़ीरा के डूब जाने का भी ख़तरा है, यानी कि जो महाद्वीप वगैरह हैं वो उनके डूब जाने की ख़तरा है, ठीक है। और ये लंबा चौड़ा ख़तरा आप लोगों को बताना है कि ग्लोबल वार्मिंग अगर बढ़ता है तो उसके तशवीशनाक असरात क्या है, ठीक है, इससे हम लोग को क्या नुकसान हो सकता है, क्या ख़तरा हो सकता है, ये आप लोगों को बताना है। लंबा चौड़ा आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल जो कि उर्दू कवायद से है कि इस्म की तारीफ़ कीजिए और उसके अक़साम बयान कीजिए। तो इस्म की तारीफ़ यहाँ पर की गई है कि किसी आदमी, जगह या चीज़ के नाम को हम इस्म कहते हैं। इस्म का मतलब समझिए कि नाउन यानी कि नाम, किसी भी चीज़ का नाम इस्म कहलाता है, जैसे महमूद, मुजफ्फरपुर और किताब, या फिर हम हम लोग का चैनल ही हो गया Gyapan academy, तो ये भी नाम ही है ना, तो नाम को ही हम लोग क्या कहते हैं, इस्म कहते हैं। और मानी के एतबार से इस्म की दो किस्में हैं, इस्म मारफ़ा और इस्म नकरा। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, इस्म मारफ़ा और इस्म नकरा के बारे में भी यहाँ पर बता दिया गया है। खैर यहाँ पर सिर्फ ये पूछा गया है कि इस्म क्या है और उसके अक़साम बयान कीजिए। तो इस्म क्या है और उसके अक़साम बता दिए गए हैं और इस यहाँ पर तारीफ़ भी कर दी गई है कि इस्म मारफ़ा क्या है। इस्म मारफ़ा कहते हैं प्रॉपर नाउन को और इस्म नकरा कहते हैं कॉमन नाउन को, ठीक है। और ये लंबा चौड़ा आप यूँ कह सकते हैं। चलिए मैं पढ़ भी देती हूँ। इस्म मारफ़ा किसी भी ख़ास आदमी, जगह या चीज़ के नाम को इस्म मारफ़ा कहते हैं, जैसे दिल्ली, हिमालय और कुरान। इन मिसालों में दिल्ली एक ख़ास शहर का नाम है, हिमालय हिमालय जो है एक ख़ास पहाड़ का नाम है, जबकि कुरान एक ख़ास मजहबी किताब का नाम है। इस्म मारफ़ा की सात किस्में हैं, अलम, ज़मीर, इशारा, इसमें मौसूल, माहूद, मुज़ाफ़ और मुनादा। और इस्म नकरा इस इस्म को कहते हैं जिससे आम आदमी या चीज़ का नाम मालूम हो और अपनी नौइयत की तमाम अक़साम सादिक आए, जैसे इंसान, शहर और नदी। मतलब कि कॉमन नाम जिससे पूरी जाति का बोध हो। इंसान बोलूँगी तो इंसान में सभी तरह के इंसान की पूरी जाति आ जाएगी, शहर में शहर की पूरी जाति आ सकती है, ठीक है। तो शहर एक इस्म नकरा है, इंसान एक इस्म नकरा है। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।